नमस्कार दोस्तों, मैं श्रवण, हमारी युवा टीम के एक अच्छे योद्धा प्रमोद ढाका सर। दोस्तों, हमने बैठ के एक आइडिया क्रिएट किया कि 2013 से, क्यों प्रमोद सर? तेरह से लेके 20 तक के JEE Advanced को टॉपिक वाइज किया जाए। मतलब CLC ने एक नया कॉन्सेप्ट दिया कि टॉपिक वाइज किया जाए, NEET हो चाहे JEE मेन हो JEE Advanced हो। तो डियर, हम सबने मिलके साहिल और सबने बैठ के बात की कि क्यों ना बच्चे को इसका वीडियो Solution दिया जाए। तो 2013 से लेके 2020 तक के, तो 13, 14, 15, 16, 17, 18, 8 साल के पेपर एडवांस के टॉपिक वाइज आपके सामने Solution के रूप में आ रहे हैं, आपको जरूर देखने चाहिए। 2021 के प्लेयर ध्यान दें, JEE मेन के previous year topic wise upload हम कर चुके हैं, 100 GuruNEETi अपने अपलोड है और JEE Advanced अपलोड हो रहा है, तो 30 अगस्त से पहले पहले सारा अपलोड हो जाएगा। तो 21 के बच्चों की बहुत फ्रूटफुल है, बाकी 22 हो 23 हो, कौन से बदलना नहीं कभी, लॉजिक वही रहने। तो आप सबको इसको फॉलो करना चाहिए। और आप SIKAR नहीं है, हम ये वीडियो शूट कर रहे हैं आज 21 अगस्त को, आप SIKAR नहीं है तो आपका भैया 3 अक्टूबर का एडवांस है, अब भी आप SIKAR आ जाएं, क्योंकि आपकी CLC 23 अगस्त से 1 अक्टूबर तक 40 टेस्ट करवा रही है। 10 PHYSICS के टेस्ट, 10 केमिस्ट्री के टेस्ट, 10 मैथ के टेस्ट। टेस्ट का टाइम 2 से 5 है, टेस्ट पर 3 घंटे का होगा और संडे को अपना मेजर होगा। आप SIKAR आके जुड़ सकते हैं। अब तक नहीं जुड़े CLC से तो आप हमारी डीसीएम, क्या नाम उसका, DCM, daily cum major test series, वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा आपको और कोई कंफ्यूजन हो तो मेरा खुद का नंबर ये है, आप दोस्तों इस नंबर पे मुझसे बात भी कर सकते हैं, double nine two eight seven three double eight double eight, मेरा खुद का नंबर है, आप बात भी कर सकते हैं। PRAMOD SIR, आप शुरू करें अपना। Thank you, जय CLC.
तो डियर, जैसा बॉस ने बताया, हमने टोटल जो JEE Advanced के 2013 से लेकर 2020 तक के जो पेपर्स में क्वेश्चंस आए हुए हैं उनको टॉपिक वाइज किया है। इसके लिए हमने इसमें टॉप, टोटल 10 टॉपिक रखे हैं और इन 10 टॉपिक्स में से जो पहला टॉपिक है उसका वीडियो आज अपलोड हो रहा है। चलिए जी सर, शुरू करते हैं फिर क्वेश्चन नंबर 1 से। देखिए क्वेश्चन नंबर 1 जो है एक सिंगल चॉइस क्वेश्चन है। उसमें कहा गया है कि एक सिलेंडर है, उसको एक वर्नियर कैलिपर से उसके डायमीटर को अपन ने मेजर किया है और यह मिला कि वर्नियर स्केल जो है उसका जीरो मैन स्केल के 5.10 से 5.1 सेंटीमीटर के बीच में लाई कर रहा है। That means सबसे पहली चीज कि सर इंफॉर्मेशन जो अपने को दी गई है, पहली इंफॉर्मेशन ये प्रोवाइड कर दी गई है कि वर्नियर कैलिपर्स की एक मैन स्केल डिवीजन जो है उसकी रीडिंग 0.05 सेंटीमीटर है। भाई इन्होंने दो मार्किंग लिए ना, दोनों मार्किंग के बीच में वर्नियर स्केल का जीरो लाई कर रहा है, तो वही उसके जो सबसे लेफ्ट वाला पार्ट होता है वो मैन स्केल रीडिंग होती है। So the main scale reading is, वैसे देखा जाए तो मैन स्केल रीडिंग आ गई MSR that is 5.10 centimetre. उसके बाद एक एमएसडी की वैल्यू अपने पास जो आ रही है 1 MSD, that is the difference between two main scale divisions, है ना, that value is 0.05 centimetre. चलिए क्वेश्चन में आगे क्या बोला गया है कि वर्नियर स्केल के 50 डिवीजन्स हैं और वो इक्विवेलेंट हैं किसके, 2.45 सेंटीमीटर के। तो यहां से यदि मैं कहूं तो ये बोला गया है कि साहब 50 वीएसडी जो है वो मेरे पास 2.45 सेंटीमीटर के इक्विवेलेंट है। That means 1 VSD की वैल्यू जो होगी that will be 2.45 divided by 50 centimetre, और इसको सोल्व करने पर ये वाला डाटा आ रहा है 0.049 सेंटीमीटर। अपने पास 1 एमएसडी की वैल्यू आ रही है साहब 0.05 सेंटीमीटर और 1 वीएसडी की वैल्यू आ रही है 0.04 सेंटीमीटर। तो अपने को सबसे पहले लीस्ट काउंट कैलकुलेट करना है और लीस्ट काउंट जो होता है that is 1 MSD minus 1 VSD। Least count यही होता है। तो यहां से यदि अपन लीस्ट काउंट की बात करेंगे तो इसका लीस्ट काउंट जो मेरे पास आ रही है that is coming as 0.01 centimetre. बोलो क्लियर? चलिए जी सर, आगे क्या कहा गया है? <clears throat> फिर इंफॉर्मेशन है that the 24th division of the vernier scale exactly coincides with one of the main scale divisions, diameter of the cylinder पूछा गया है। देखिए जब भी अपन वर्नियर कैलिपर्स का क्वेश्चन करते हैं तो वर्नियर कैलिपर्स की जो रीडिंग होती है that reading is zero error का कोई जिक्र नहीं है तो अपन जीरो मान के चलते हैं। वो होता है main scale reading plus n into least count. ये एक तो ये तो है मैन स्केल की reading that is 5.10 centimetre plus में 24 इंटू में least count, least count is 0.01 centimetre. 24 अपन ने क्यों काम में लिया है? अपन इसमें वो वाला वर्नियर स्केल का वो वाला डिवीजन चूज करते हैं जो डिवीजन मैन स्केल के किसी भी एक पार्ट के साथ कोइंसाइड होता है। तो वर्नियर स्केल का जो ट्वेंटी फोर्थ डिवीजन है वो मैन स्केल्स के साथ कोइंसाइडिंग है। तो यहां से अपने पास जो आंसर आएगा that answer is 5.124 centimetre. Otherwise यदि इसमें जीरो एरर भी होता तो अपन यहां पर कर देते माइनस ऑफ जीरो एरर। अपने पास क्वेश्चन में जीरो एरर है नहीं, so it is zero. So the diameter of the cylinder of cylinder, uh, diameter of the cylinder is 5.124 centimeter. So second one is the correct answer. चलिए ठीक है सर। चलिए डियर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने को कुछ ऐसा दिया गया है that using the expression 2d sin theta is equals to lambda, one calculates the value of d by measuring the corresponding angles of theta ranges from 0 to 90. Okay, D का MEASUREMENT हो रहा है, थीटा की वैल्यू को 0 से 90 डिग्री के बीच में वेरी करवा के। The wavelength lambda is exactly known, यदि वेवलेंथ एग्जैक्टली अपने को नोन है तो हमें एरर देखनी है कि d की कैलकुलेशन में एरर कितनी होगी जब आपका थीटा जो है वो 0 से 90 डिग्री में इंक्रीज कर रहा है, और थीटा में जो एरर है इसके लिए भी बोला गया है that error in theta is constant for all values of theta, मतलब d theta is a constant quantity. बोलो ठीक बात? अच्छा जी सर, तो हमने कहा यहां से देखिए सबसे पहला एक्सप्रेशन जो मेरे पास आ रहा है that is two d sine theta is equal to lambda. D में एरर चाहिए तो it will be lambda by two sine theta, बोलो हाँ या ना। चलिए इसको डिफ्रेंशिएट करें तो delta d is equal to अपना जो कैलकुलेशन का तरीका है एरर का लैम्डा बाई टू। जब भी एक्सपोनेंशियल ट्रिग्नोमेट्रिक लॉगरिथमिक फंक्शंस आते हैं तो डिफरेंशिएशन से ही कैलकुलेट करते हैं। तो one upon sine theta that is cosec theta, और कोसेक थीटा को डिफरेंशिएट किया तो minus cot theta cosec theta d theta. Theta में एरर जो है वो अपने पास कांस्टेंट है, थीटा में जो एरर है वो कांस्टेंट मानी है। तो डेल्टा डी बाई डी की यदि मैं बात करता हूं फ्रैक्शनल एरर के साथ में, तो delta d by d that value is minus of cot theta d theta. अब एरर प्लस और माइनस दोनों के साथ होती है तो अपन प्लस और माइनस दोनों कंसीडरेशन में डाल सकते हैं, या प्लस और माइनस दोनों कंसीडरेशन में डाल सकते हैं। बोलो सही बात है क्या सर? अच्छा, अब दो चीजों के बारे में अपने को बोलना है। जो ऑप्शंस हैं उनमें एक तो डी में एब्सोल्यूट एरर के बारे में बोला गया है और एक डी में फ्रैक्शनल एरर के बारे में बोला गया है। देखिए थीटा के इंक्रीमेंट के साथ कोट थीटा डिक्रीज होता है, कोसेक थीटा डिक्रीज होता है। जीरो से 90 में sine theta increasing, cos theta decreasing, cosec theta decreasing, tan theta increasing, cot theta decreasing, sec theta increasing, ये वाला इनका नेचर होता है। तो कोट थीटा और कोसेक थीटा दोनों ही जीरो से 90 डिग्री में डिक्रीजिंग है, दोनों ही डिक्रीजिंग है। तो डेल्टा डी मतलब डी में जो एरर है एब्सोल्यूट एरर वो डिक्रीज होनी चाहिए, जबकि इसमें यह कहा गया है कि डी में जो एब्सोल्यूट एरर है वो इंक्रीज हो रही है। तो ये तो पहला ऑप्शन गलत हो गया। पह-, दूसरा, पहले ऑप्शन में कहा गया है कि डी में जो एब्सोल्यूट एरर है वो कांस्टेंट रहती है, ये भी गलत बात है साहब, डिक्रीज होगी। तीसरा, फ्रैक्शनल एरर के बारे में बोला गया that the fractional error remains constant, गलत बात, क्योंकि फ्रैक्शनल एरर तो कोट थीटा का फंक्शन है और जीरो से 90 डिग्री में कॉट थीटा जो है वो डिक्रीज होता है, तो फ्रैक्शनल एरर डिक्रीज होगी। So the fourth one is the correct answer. चलिए जी सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। Next one is question number 3। इसमें तो अपने को डायमेंशनल फॉर्मूला जो है वो मैच करवाने हैं। क्वेश्चन में कहा गया है कि match list first with list second and select the correct answers using the codes given below the list. Okay, पहला अपने पास है बोल्ट्जमैन कांस्टेंट, फिर है विस्कोस कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी, फिर प्लैंक्स कांस्टेंट, फिर थर्मल कंडक्टिविटी।
तो जब भी आपको किसी भी क्वांटिटी का डायमेंशनल फॉर्मूला कैलकुलेट करना हो ना, तो सबसे पहले उस क्वांटिटी से रिलेटेड कोई फॉर्मूला याद करो जो बहुत आसान सा हो। उस फॉर्मूले में उस क्वांटिटी को छोड़कर बाकी जितनी भी क्वांटिटीज हैं उन सबका डायमेंशनल फॉर्मूला आपको आता हो। तो सबसे पहले यह कहा गया है that it is Boltzmann constant. Boltzmann constant के लिए अपन यदि फॉर्मूला काम में लेते हैं तो एक एनर्जी का फॉर्मूला होता है E is equal to three by two K T, where K is the Boltzmann constant and T is the temperature. तो यहां से बोल्ट्जमैन कांस्टेंट जो अपने पास आ रहा है that is two E divided by three T. तो यदि अपन इसका डायमेंशनल फॉर्मूला कैलकुलेट करना चाहें K का, that will be two by three. चलिए तो कांस्टेंट है इसके, तो क्या लिखेंगे, एनर्जी को लिखते हैं। एनर्जी तो M L two T minus, dimensionless constant है तो उसको नहीं लिखा जाएगा। एनर्जी का डायमेंशनल फॉर्मूला लिखना है। एनर्जी का dimensional formula M L two T minus two और टेम्परेचर का डायमेंशनल फॉर्मूला अपने पास यहां पर के से दिया गया है तो it is के। तो इसका जो डायमेंशनल फॉर्मूला अपने पास आ रहा है that is M L T minus two साथ में के माइनस वन। तो M L T minus two K minus one मतलब पी के साथ फोर्थ ऑप्शन मैच करना चाहिए। अब पी के साथ फोर्थ ऑप्शन थर्ड में भी कर रहा है और फोर्थ में भी कर रहा है, मतलब क्यू सोल्व करते ही क्वेश्चन सोल्व है अपना। आप चाहे सोल्व करना चाहो आगे कर, अपन पूरा निकालेंगे, पर एग्जाम टाइम में दो के साथ हो रहा है, बात खत्म करो यार। दूसरा वाला जो अपने को कहा गया है that is coefficient of viscosity. Coefficient of viscosity से रिगार्डिंग एक फॉर्मूला की बात करूं तो एक बहुत फेमस सा फॉर्मूला है that F is equals to 6 pi eta RV, where eta is can be written as F upon 6 pi RV. यदि मेरे को ईटा का डायमेंशनल फॉर्मूला लिखना है तो सबसे पहले F का dimensional formula M L T minus two force है, R length वाला और भाई रेडियस है तो, और ये है V is the speed, तो इसका dimensional formula L T minus one. तो इसको सोल्व करेंगे तो इसका डायमेंशनल फॉर्मूला आएगा M L minus one T minus one. तो इसके रिगार्डिंग यदि मैं बात करूं, second one is the correct answer for Q. Q के साथ सेकंड मिल गया तो ये करेक्ट हो गया, ये इनकरेक्ट हो गया। चलिए अगले दो ऑप्शन की बात कर लेते हैं। आर और एस के रिगार्डिंग यदि मैं बात करना चाहूं तो आर में अपने को जो कहा गया that is Planck's constant. तो प्लैंक्स कांस्टेंट के रिगार्डिंग एक बहुत फेमस सा फॉर्मूला है that E is equal to H nu, where nu is the frequency, E is the energy. तो H will be written as E by nu. E का dimensional formula energy ml2 T minus 2 and frequency का dimensional formula T minus 1. So the dimensional formula will be ml2 T minus 1. ml2 T minus 1, तो R के साथ देखिए A first option match कर रहा है। Now the next one is coefficient of thermal conductivity. इसका एक बहुत फेमस सा फॉर्मूला है, जब अपन कंडक्शन पढ़ते हैं किसी भी रोड से कितनी हीट पर सेकंड आगे की ओर ट्रांसफर हो रही है, उसका एक फॉर्मूला आता है that dQ by dt is equal to K A साथ में del theta temperature change divided by the length. तो के के डायमेंशनल फॉर्मूला को यदि अपन लिखेंगे तो ये तो एनर्जी अपॉन टाइम है, तो M L two T minus two divided by time, length ऊपर की तरफ मल्टीप्लाई होगा एल, एरिया नीचे की तरफ मल्टीप्लाई होगा L two, and delta theta is the temperature, उसको अपन कैसे पुट करेंगे। चलिए यहां से यदि सोल्व करते हैं तो एक एल टू से एल टू सही हो गया, ये डाटा एम एल साथ में T minus three K minus one, this is the dimensional formula of coefficient of thermal conductivity. तो एस के साथ देखिए थर्ड वाला ऑप्शन मैच कर रहा है, बोलो ठीक है क्या sir? So for this question third one is the correct answer. चलिए जी सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। Next one is question number 4। देखिए इस क्वेश्चन के JEE ने दो आंसर दिए थे, है ना, अपन दोनों के पर्सपेक्टिव से बात करेंगे। पहला वाला तो ऐसा बोला गया है कि that a rocket is, पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं फिर दोनों आंसर के रिगार्डिंग बात करते हैं। पहले वाले में कहा गया that a rocket is moving in a gravity free space with a constant acceleration of 2 metre per second square along positive x direction, see figure. The length of a chamber inside the rocket is 4 meter. Okay, a ball is thrown from the left end of the chamber is x direction with a speed of 0.3 meter per second relative to the rocket. At the same time, another ball is thrown in negative x direction with a speed of 0.2 meter per second from the right end relative to the rocket. The time in second when the two ball hit each other. तो इसमें एक तो सिंपल सा तरीका है, बोले साहब इन दोनों की रिलेटिव वेलोसिटी कितनी है, बोले जी रिलेटिव वेलोसिटी है 0.5, दोनों के बीच का रिलेटिव सेपरेशन कितना, रिलेटिव सेपरेशन is 4 metre, तो time for collision is 4 divided by 0.5, so the answer is 8 second. पहला आंसर इसके बेसिस पर दिया गया था, क्लियर। मैं दूसरे वाले को ज्यादा अप्रोप्रिएट मानता हूं। दूसरा वाला क्या है, चलिए क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन कुछ ऐसा है कि इस ऑब्जेक्ट को अपन ने इस वाली डायरेक्शन में थ्रो किया है 0.3 मीटर पर सेकंड से, और इस ऑब्जेक्ट को अपन ने इस वाले डायरेक्शन में थ्रो किया है 0.2 मीटर पर सेकंड से, और हमारी जो रॉकेट है वो इस वाली डायरेक्शन में जा रही है, और रॉकेट का जो एक्सेलरेशन है that acceleration is 2 metre per second square, clear. और ये जो लेंथ है ये लेंथ दी गई है 4 मीटर। तो ऑब्वियसली यदि अपन ने इस वाली बॉल को थ्रो किया ये कुछ डिस्टेंस तक पहुंचेगी, और ये जो पीछे से ये जो वॉल आ रही है इसकी, ये वॉल एक्सिलरेटेड मोशन में है, तो ये वॉल आकर बॉल से कोलाइड करेगी। मान लो मैंने कहा कि वो स्टिक होगी उसके साथ, भाई पीछे से आ रहा है तेजी से आएगा तो उसके साथ अपने साथ उसको बॉल को चिपकाते हुए आगे की ओर ले गया। तो हमने कहा साहब कितनी डिस्टेंस में ये इसको कैच कर लेगा, अब कितनी डिस्टेंस के बाद ये इसको कैच कर लेगा। तो इन दोनों के बीच सेपरेशन स्टार्टिंग में सोचना जरा, ये वाला जो ऑब्जेक्ट है ये 0.3 से मूविंग है और ये वाला ऑब्जेक्ट रेस्ट से, वो जो वॉल है वो रेस्ट से शुरू हुई है, उसके रेस्पेक्ट में 0.3 से फेंका है तो ऑब्जेक्ट के रेस्पेक्ट में वॉल किसमें हुई, रेस्ट में। किसी एक टाइम पर स्टार्टिंग में इसकी वेलोसिटी तो कांस्टेंट है, इसकी वेलोसिटी इंक्रीज कर रही है, तो स्टार्टिंग में जब तक इसकी वेलोसिटी बॉल की वेलोसिटी से, जब तक इसकी वेलोसिटी बॉल की वेलोसिटी से लेसर रहेगी तब तक सेपरेशन इंक्रीज होगा, और जैसे ही बॉल की वेलोसिटी बॉल की वेलोसिटी से ज्यादा हो जाएगी उनके बीच से सेपरेशन डिक्रीज होने लग जाएगा। तो मैं कहूं उनके बीच सेपरेशन जो है ना वो मैक्सिमम सेपरेशन तब होगा जब उनकी स्पीड इक्वल होगी। तो मैंने कहा कि उनके बीच मैक्सिमम सेपरेशन की यदि अपन बात करते हैं तो we can say it is u square by two a. U square by two a से बात की तो 0.09 divided by 4, that separation is very less. So we can say that the collision between rocket and ball, uh, sorry, this ball and this ball will occur near to this wall. इसके बीच सेपरेशन की वैल्यू मैक्सिमम सेपरेशन इतना आ रहा है, इसका मतलब यदि इनके बीच कोलिजन होगी तो वो कोलिजन इस वाली वॉल के बहुत पास होगी। बोले जी ठीक है। इसका मतलब क्वेश्चन एक्चुअली में कुछ ऐसा हो गया कि इस बॉल और इस बॉल के बीच कोलिजन की बजाय इस बॉल और इस वाली वॉल के बीच कोलिजन हो रहा है, this ball and this ball, इनके बीच कोलिजन हो रहा है और हमें इनके बीच कोलिजन का टाइम निकालना है। बोलो हाँ या ना? बोले जी ठीक है। चलिए अब दोनों की पोजीशंस की बात करते हैं। मैं इस वाली डायरेक्शन जो है, इधर वाली डायरेक्शन को ले रहा हूं पॉजिटिव और इधर वाली डायरेक्शन को ले रहा हूं नेगेटिव। तो वॉल के लिए मैं लिख रहा हूं initial velocity of wall is zero, acceleration of wall that will be 2 meter per second square, initial velocity of the ball is minus 0.2, acceleration of the ball is 0। अब आप किससे करना चाहते हैं, रिलेटिव से करना चाहते हैं, किसी भी तरीके से, वो आपकी चॉइस है। तो मैंने कहा साहब एक काम करते हैं, रिलेटिवली मैंने कहा मान लो वॉल यहां तक चलकर आई और बॉल यहां तक चलकर आई, बॉल यहां तक चलकर आई, बॉल यहां तक चलकर आई और इस वाले पॉइंट पर दोनों के बीच कोलिजन हो गया। तो वॉल की जो ट्रेवल्ड डिस्टेंस होगी और बॉल की जो ट्रेवल्ड डिस्टेंस होगी, दोनों का अप्रोक्सीमेट टोटल डाटा जो है that should be 4 metre relatively बात करें तो। बोलो हाँ या ना। ये अपने पास 4 मीटर आया, देखो ये तो कैंसिल आउट हो गया। This term comes as, this term comes as t square plus 0.2 t minus में 4 is equal to 0। तो यदि मैं टाइम सोल्व करना चाहूं, t comes as minus 0.2 plus minus under root b square that is 0.04 Minus four A C plus sixteen divided by two A, ये टू टाइम्स गया। अब यहां से यदि आप इसको सोल्व करेंगे, देखिए ये डाटा है 16.04, so it is slightly greater than 4, ये माइनस जीरो पॉइंट टू, तो this is slightly less than 4 आएगा। मतलब इसको सोल्व करते हैं तो एग्जैक्टली मतलब 1.9697 के आसपास का डाटा आता है, जिसको अपन यदि नियरेस्ट इंटीजर में रखना चाहें तो नियरेस्ट इंटीजर में उसकी वैल्यू जो अपने पास आती है that is 2 second. मतलब अपन ने ये देखा कि दोनों के बीच में जो कोलिजन हो रही है वो किसके पास होगी? बोला जी साहब वॉल के पास होगी, वॉल के पास होगी। तो एग्जैक्टली कोलिजन को हम दूसरे फॉर्म में लेकर चलते हैं कि कोलिजन जो है इस बॉल और इस बॉल के बजाय अपन ऐसा भी बोल सकते हैं कि इस वाली वॉल और इस वाली बॉल के बीच हो रही है। रिलेटिवली उनको 4 मीटर का सेपरेशन ट्रेवल करना है, जिसमें टाइम कैलकुलेट करना है। बोलो ठीक है क्या sir? So the correct answer is 2 seconds. चलिए जी सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 5। देखिए क्वेश्चन नंबर 5 में क्या कहा गया है कि to find the distance d over which a signal can be clearly in foggy conditions, a railway engineer uses a dimensional analysis and assumes that the distance depend on the mass density rho of the fog, intensity of the light from the signal and its frequency. Okay, मतलब डिस्टेंस d जो है वो डिपेंड कर रही है एक तो डेंसिटी की पावर a, intensity की पावर b और third one is the frequency raise to the power c। कि किसी फॉगी कंडीशन में किसी भी सिग्नल को अपन कितनी डिस्टेंस तक कैच कर सकते हैं वो इन तीन चीजों पर डिपेंड कर रहा है। मुझसे क्वेश्चन में यह कहा गया है S of the light from the signal frequency F, the engineer finds that D is proportional to S raised to the power 1 by n. We have to calculate the value of n. मतलब ओवरऑल अपने को ये देखना है कि डिपेंडेंसी कैसी रहती है। तो इस टाइप के क्वेश्चन को करने का सबसे सटीक तरीका, पहले इस टाइप से लिखेंगे कि सर इस पे डिपेंड कर रहा है, इस पे डिपेंड कर रहा है, इस पे डिपेंड कर रहा है। फिर दोनों साइड में डायमेंशनल एनालिसिस मेथड से डायमेंशन पुट करो, सोल्व करेंगे M zero L one T zero. Now the density, density is M L minus 3 raised to the power A. Intensity, intensity is power upon area and power is W upon T into में A. Work is ML2 T minus 2, this is T and this is L2. So the intensity is M L0 T minus 3, M L0 T minus 3 raised to the power B. Now the frequency that is T minus 1 raised to the power C. हमें केवल B पर कंसंट्रेट करना है क्योंकि S की पावर 1 बाई एन दे रखा है, S वाले से मतलब है। चलिए कोई नहीं, तो M की पावर को कंपेयर किया तो यहां से तो M की पावर आई A, यहां से M की पावर आई B, यहां से L की पावर आई माइनस थ्री ए, यहां से L की पावर कुछ आनी नहीं है, यहां से भी कुछ नहीं आनी, और यहां से T की पावर जो मेरे पास आ रही है that is minus three B and minus of C. चलिए अब कंपेयर करते हैं। जैसे ही कंपेयर करेंगे, पहले L की पावर को कंपेयर करो तो लेफ्ट हैंड साइड में 1 है और राइट हैंड साइड में it is minus three है।
माइनस ऑफ थ्री है, तो from here a is minus one by three. चलिए अब m की पावर को कंपेयर करते हैं। यहां m की पावर है a plus B और यहां m की पावर है जीरो, तो अपन ने कहा जी साहब a plus b is equal to zero, therefore b is equal to minus of a। तो a की वैल्यू जो अपने पास यहां पर सोल्व करने, b की वैल्यू जो सोल्व करने पर आ रही that is one by three. और क्वेश्चन में इसको क्या कहा गया है, क्वेश्चन में इस वाले डाटा को वन बाई एन कहा गया है, तो we can say that n is three. बोलिए सेट है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। Three is the answer. Next question, question number <clears throat> six, ये एक इंटीजर टाइप का क्वेश्चन है कि aeroplanes capital A and capital B are flying with constant velocities in same vertical planes at angles 30 degree and 60 degree with respect to the horizontal as shown in figure. यहां पर एरोप्लेन कैपिटल ए है, डायग्राम के अकॉर्डिंग यहां से 30 डिग्री पर मूविंग है, यहां पर एरोप्लेन कैपिटल बी है और ये यहां से 60 डिग्री पर मूविंग है। अच्छा जी साहब, The speed of A is 100 root 3 meter per second at t is equals to 0 and observer in B finds that observer in A, okay, finds that B is at a distance of 500 meter, okay. This observer sees B moving with a constant velocity perpendicular to the line of motion of A. Okay, it at if at t is equals to t naught, capital A just escapes being hit by capital B, then we have to find the value of t naught. देखिए सिचुएशन कुछ ऐसी है, आप लोग सोच रहे होंगे सर क्या कर रहे हैं, नहीं फोटो दोबारा से बना रहे हैं, डायग्राम बना लिया ना अपन ने। ये ए है और ये बी है। ए में जो ऑब्जर्वर है वो ये ऑब्जर्व करता है कि बी जो है वो केवल उसके परपेंडिकुलरली मूव कर रहा है, बी जो है वो उसके परपेंडिकुलरली मूव कर रहा है अपने पास। अच्छा जी साहब, अब इसके पास जो वेलोसिटी है वो है हंड्रेड रूट थ्री, इसका मतलब बी के पास यहां से थर्टी डिग्री पर जो वेलोसिटी है, मेरी बात को समझना जरा, बी का जो ऑब्जर्वर है उस बी जो है उसको वेलोसिटी को अपन ने ए के अलोंग और ए के परपेंडिकुलर ब्रेक किया, तो वीबी तो अपने पास इस वाली डायरेक्शन में था, इधर है साहब वीबी, तो इधर होगा वीबी कोस थर्टी और इधर होगा वीबी साइन थर्टी। अब यदि ए वाला जो ऑब्जर्वर है, ए वाला जो ऑब्जर्वर है वो ये ऑब्जर्व कर रहा है कि बी उसके परपेंडिकुलर आ रहा है, इसका मतलब ये वाली वेलोसिटी और ये वाली बराबर है, तभी तो परपेंडिकुलर वाली बची है। मतलब हंड्रेड रूट थ्री जो है वो वीबी कोस थर्टी के इक्वल है, कोस थर्टी जो है वो रूट थ्री बाई टू होता है, तो बी की जो वेलोसिटी मेरे पास आ रही है that velocity is coming as 200 metre per second.
बी की जो वेलोसिटी अपने पास आ रही है that is 200 metre per second. तो परपेंडिकुलर डायरेक्शन में जो वेलोसिटी है that perpendicular velocities, मतलब बी की जो ए के परपेंडिकुलर है या फिर बी की वेलोसिटी जो ए के रिलेटिव है, that is VB sin 30, क्योंकि पैरेलल वाली तो कैंसिल आउट होगी। Sin 30 is 1 by 2, so this is 100 meter per second. Separation, perpendicular separation between them is 500. तो टाइम की वैल्यू कैलकुलेट करें जिसमें बस हिट होने से जस्ट बचा है, that time is 5 second. For so for this question the correct answer is 5. चलिए जी सर, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 के बाद the next one is question number 7। देखिए 7 में क्या कहा गया है कि during Saral's experiment zero of vernier scale lies between this and this of the main scale. Okay, vernier scale का जीरो जो है वो मैन स्केल के इस पॉइंट और इस वाले पॉइंट के बीच लाई कर रहा है। Okay sir, if the 20th division of vernier scale exactly coincides with one of the main scale division, when an additional load of 2 kg is applied on the wire, the zero of the vernier scale still lies between this and this of the main scale, but now the 45th division of vernier scale coincides with the one of the main scale division. The length of the thin metallic wire is 2 meter and cross-sectional area is this. The least count of vernier calipers is this. The maximum percentage error in the calculation of Young's modulus of the wire is. देखिए क्वेश्चन बहुत आसान सा है। वर्नियर कैलिपर्स और स्क्रू गेज का क्वेश्चन एग्जाम में आता है ना, तो सबसे पहली चीज उसे दिखा के डराया जाता है। इतनी लैंग्वेज को एक दफा एक साथ पढ़ लो ना यार, तो सोल्व कर पाना पॉसिबल ही नहीं है, पहले उसको समझ पाना ही पॉसिबल नहीं है। क्वेश्चन बहुत सिंपल सा है कि साहब एक लोड लगाया हुआ है, मैन स्केल की रीडिंग तो इनके बीच मतलब ये वाली होगी, और लोड जो है वो वर्नियर स्केल के ट्वेंटियथ डिवीजन के साथ, मतलब वर्नियर स्केल का ट्वेंटियथ डिवीजन मैन स्केल के किसी डिवीजन के साथ कोइंसाइडिंग है। जब आपने एक्स्ट्रा दो केजी लगाया, एक्स्ट्रा दो केजी लगाया तो फोर्टी फिफ्थ डिवीजन जो है ना वर्नियर स्केल का, वो कोइंसाइड करता है मैन स्केल डिवीजन के साथ। मतलब दो केजी का लोड एक्स्ट्रा लगाने से, if W extra, कि एक्स्ट्रा लोड जो है वो अपन ने दो केजी का अप्लाई किया, तो लेंथ में जो एक्सपेंशन, एक्स्ट्रा एक्सपेंशन हो रहा है, that extra expansion in the length is 25 VSD, vernier scale के 25 डिवीजन्स के बराबर होगा। बोलो हाँ या ना। हमें यंग्स मॉडुलस में परसेंटेज एरर बतलानी है, बाकी सब चीजें सेट है। तो यंग्स मॉडुलस की वैल्यू जब अपन कैलकुलेट करते हैं तो यंग्स मॉडुलस अपने पास आता है W divided by capital A into में delta L divided by L, मतलब delta L change in length है ना, तो जब अपन यंग्स मॉडुलस में परसेंटेज एरर कैलकुलेट करेंगे, that will be del of delta L divided by delta L multiplied with 100। बोलो हाँ या ना? बोले जी सही है। अब सुनना मेरी बात को, डेल ऑफ डेल्टा एल जो है वो 1 वीएसडी के इक्वल होगा। बहुत आसान क्वेश्चन है, कैलकुलेशन ही नहीं करनी है इस क्वेश्चन में। डेल ऑफ डेल्टा एल जो है वो 1 वीएसडी के आसपास है, 1 वीएसडी के आसपास क्या एग्जैक्टली 1 वीएसडी है? बोलो हाँ या ना? क्योंकि आपने ट्वेंटी, 20 से लेकर 45 डिवीजन के बीच का देखा है, 20 से लेकर 45 तो 25 डिवीजन का हुआ, तो एरर जो होगी वो वीएसडी की कैलकुलेशन में ही हुई है। अब कितने की हुई है? ऑब्वियसली जब कुछ भी नहीं देता है तो अपन उसके एक डिवीजन के इक्वल लेकर चलते हैं। डिवाइडेड बाय डेल्टा एल जो है वो मेरे पास 25 वीएसडी के इक्वल है, मल्टीप्लाइड विथ 100। देखिए वीएसडी से वीएसडी कैंसिल आउट हो गया, this data is 100 by 25, that percentage error in the calculation of y, that is 4%. Vernier calipers और स्क्रू गेज का क्वेश्चन यदि एग्जाम में आ रहा है मतलब अगला बोनस फेंक रहा है, बट पेशेंस के साथ उसको पढ़ना आना चाहिए और बहुत आराम से क्वेश्चन सोल्व करो। केवल फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं। एक दफा जरूर JEE Advanced के पेपर में एक दफा जरूर वर्नियर कैलिपर्स का एक टिपिकल सा क्वेश्चन आया हुआ है, उसको भी अपन डील करेंगे। पर बाकी क्वेश्चंस वर्नियर कैलिपर्स और स्क्रू गेज के बहुत नॉर्मल से आते हैं, थ्योरी पढ़ो कंप्लीट हो जाएगा। चलिए जी सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 8। क्वेश्चन नंबर 8 में कहा गया है कि during an experiment with a metre bridge the galvanometer shows a null point when the jockey is pressed at 40 centimeter to the left of the wire using a standard resistance of 90 ohm as shown in the figure. The least count of the scale meter, least count of the scale used in the meter bridge is 1 mm. The unknown resistances, unknown resistance बतलाना है, वो भी एरर के साथ। हो क्या रहा है, इधर आर है, इधर 90 है, इधर 40 है, इधर वाली साइड में जो लेंथ आएगी that will be 60 centimetre. तो मैं कहूँगा R by 40 is equal to 90 by 60। तो यहाँ से रेजिस्टेंस आर की वैल्यू जो अपने पास आ रही है that value is 2 times, 3 times, 30 times, so the resistance is 60 ohm. Resistance 60 ohm है। चलिए ठीक है, अब मेरे को एरर की बात करनी है। मान लो ये वाली लेंथ L1 है और ये वाली लेंथ L2 है, रेजिस्टेंस में तो इसमें तो कोई एरर है नहीं, तो R by 90 जो है वो मेरे पास L1 by L2 है। तो डेल्टा R जो होगा that will be delta L1 by L1 plus में delta L2 by L2 divided by R. Delta R by R will be delta L1 by L1 plus delta L2 by L2. अब देखो इसमें जो एरर हो सकता है वो हो सकता है 0.1 सेंटीमीटर का, डिवाइडेड बाई ये वाला डाटा है 40 सेंटीमीटर, और इसमें जो एरर हो सकता है वो हो सकता है 0.1 सेंटीमीटर का, दोनों में ही 0.1 का होगा। तो इधर 40 सेंटीमीटर इधर 60 सेंटीमीटर, तो लीस्ट काउंट के इक्वल होता है, लीस्ट काउंट के इक्वल होगा तो डेल्टा आर जो मेरे पास आएगा That will looks like this. This is 0.1, 1 by 40 plus 1 by 60, है ना? So we can write it like 3 by 120, 2 by 120, 5 by 120. Into में रेजिस्टेंस R that is 60, ये कैंसिल आउट हुआ 2 टाइम्स, ये कैंसिल आउट हुआ 2.5 टाइम्स, 0.1 से मल्टीप्लाई किया तो इसमें एरर जो अपने पास कैलकुलेट होकर आया that error is 0.25 ohm. तो इस वाले केस में एरर के साथ रेजिस्टेंस की बात करें, that resistance is 60 plus minus 0.25 ohm. बोलो ठीक है क्या सर? चलिए डियर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं एट्थ के बाद। The next one is question number 9। देखिए एनएलएम और FRICTION से रिगार्डिंग मैं चैप्टर की बात करूं ना तो जनरली एनएलएम और FRICTION से बहुत कम क्वेश्चन आए हुए हैं। हाँ, बाकी सारे चैप्टर्स में एनएलएम और FRICTION का एक अच्छा यूज होता है, लेकिन पर्टिकुलरली एनएलएम और FRICTION को लेकर चैप्टर की बात करें तो उससे क्वेश्चन कम आए हुए हैं। और जो भी आए हुए हैं पुराने इतिहास में भी देखेंगे तो इंक्लाइंड प्लेन पर FRICTION से रिगार्डिंग क्वेश्चंस ज्यादा आए हुए हैं। तो चलिए अपन इस वाले केस में बात करते हैं। इसमें बोला गया है क्वेश्चन बहुत बड़ा सा है और Solution बहुत ज्यादा आसान सा है। क्वेश्चन से शुरू करें बेटा, तो that a block of mass m1 is equals to 1 kg, another mass m2 is equals to 2 kg are placed together on an inclined plane with an angle of inclination theta. Various values of theta are given in the list first. The coefficient of friction between m1 and the plane is always zero. मतलब m1 और plane के बीच किसी टाइप का कोई FRICTION अवेलेबल नहीं है। The coefficient of static and dynamic friction between the block m2 and the plane 2, this is mu, not m. यहां पर जो FRICTION coefficient है वो 0.3 है। In list second, expression for the friction on the block M2 are given. Match the correct expressions of the friction in list second with the angles given in the list first and choose the correct options. The acceleration due to gravity is denoted by Z. Okay. कुछ इंफॉर्मेशन और दी गई है, मतलब क्वेश्चन एक्चुअली में कुछ इस टाइप का है कि ये मेरे पास एक इंक्लाइंड प्लेन है, यहां पर एक ब्लॉक है जिसका मास m1 है और यहां पर एक ब्लॉक है जिसका मास m2 है। तो मेरे को पता डाउनवर्ड डायरेक्शन में एक तो फोर्स लगेगा m1g sin theta इस m1 वाले पर, और इस पर लगेगा m2g sin theta. तो डाउनवर्ड डायरेक्शन में जो नेट फोर्स कैलकुलेट होकर आ रहा है, that net force is m1g sin theta plus m2g sin theta, और इस पर जो FRICTION लगेगा वो केवल इसकी वजह से लगेगा, that is mu m2g cos theta, maximum value. अब यदि ऐसा है कि if this quantity is less than this quantity then this block will not slide, the friction will be static in nature, और स्टैटिक FRICTION की वैल्यू इसके इक्वल ही होगी। और यदि ये डाटा इससे ज्यादा है तो नीचे स्लाइड करेगा और FRICTION इसके इक्वल लगेगा। बोलो हाँ या ना? अच्छा, तो अपने को यही मैच करना। मैंने कहा लेसर के लिए बात कर लेते हैं, मतलब m1 plus m2 g sin theta that is less than mu m2g cos theta, जिसमें स्लाइड नहीं करेगा, FRICTION स्टैटिक होगा और स्टैटिक FRICTION की value m1 plus m2g sin theta के इक्वल होगी। This value is 3g तो 3 sine theta, this mu is 0.3 and this is 2 cos theta. मतलब जब आपका tan theta 0.2 से लेसर है तो FRICTION नेचर में स्टैटिक, और 0.2 से हायर है तो FRICTION नेचर में काइनेटिक। काइनेटिक होगा तो इसके इक्वल होगा, स्टैटिक होगा तो इसके इक्वल होगा। इसके बेसिस पर मैच करना है। तो जो गिवन इंफॉर्मेशन है ना, उसमें 11.5 डिग्री को 0.2 कहा गया है। मतलब यदि मेरा एंगल 11.5 डिग्री से लेसर है, जो कि एक तो यहां है और एक यहां है, तो उन दोनों में FRICTION की value m1 plus m2 g sin theta के इक्वल होगी। और यदि मेरा एंगल 11.5 डिग्री से ज्यादा है तो एक यहां है और एक यहां है, उन दोनों केसेस में FRICTION की value mu m2 g cos theta के इक्वल होगी। तो P और Q के साथ तो सेकंड वाला ऑप्शन मैच करेगा और R और S के साथ थर्ड वाला ऑप्शन मैच करेगा। So fourth one is the correct answer. चलिए ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन फिर एक वर्नियर कैलिपर्स और स्क्रू गेज पर बेस्ड क्वेश्चन है। देखिए जनरली है ना, बच्चे इस वाले पोर्शन से डरते हैं, वर्नियर कैलिपर्स और स्क्रू गेज, और एडवांस के पेपर में इससे जनरली एक या दो क्वेश्चन आता ही आता है, इंपॉर्टेंट भी है। अब भी देख लेना, मैंने आपको पहले कहा था वर्नियर कैलिपर्स और स्क्रू गेज में यदि आपको क्वेश्चंस का बेसिक नॉलेज है तो आप परेशान नहीं होंगे, टिपिकल हो ही नहीं सकता क्वेश्चन बहुत ज्यादा। चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन के साथ। क्वेश्चन बोल रहा है consider a vernier calipers in which 1 centimetre of main scale is divided into 8 divisions. मतलब वर्नियर कैलिपर्स के लिए 1 सेंटीमीटर जो है वो 8 एमएसडी के इक्वल है। इसका मतलब 1 एमएसडी जो है वो 1 बाई एट सेंटीमीटर के इक्वल है। लैंग्वेज से कंफ्यूज करने की कोशिश की गई है क्वेश्चन में, बस बाकी कुछ नहीं है। Okay, and screw gauge with 100 divisions on circular scale. Screw gauge में सर्कुलर स्केल में 100 डिवीजन्स है। In the vernier calipers 5 divisions of vernier scale coincides with 4 divisions of main scale. मतलब 5 वीएसडी जो है वो 4 एमएसडी के इक्वल है। इसका मतलब 1 वीएसडी जो है वो 5 बाई 4 एमएसडी के इक्वल है। तो वर्नियर कैलिपर्स में लीस्ट काउंट कैलकुलेट करना चाहें, least count is 1 MSD minus 1 VSD, that is 1 minus 4 by 5, that is 1 by 5 MSD, और 1 बाई 5 एमएसडी बोला जाए तो it is 1 by 40 centimetre. Vernier calipers का लीस्ट काउंट 1 बाई 40 सेंटीमीटर आ गया। अच्छा जी साहब, फिर आगे <clears throat> in the screw gauge one complete rotation of circular scale move it by 2 divisions on the linear scale. कि स्क्रू गेज में एक कंप्लीट रोटेशन से लीनियर स्केल में दो पार्ट के इक्वल मूवमेंट हो रहा है। ठीक है साहब, अब आओ ऑप्शन बाय ऑप्शन कि if the pitch of the screw gauge is twice the least count of vernier calipers, the least count of screw gauge, कि स्क्रू गेज की जो पिच है Twice the least count of vernier calipers, है ना। पिच जो होती है वो एक कंप्लीट रोटेशन में मूवमेंट के इक्वल होती है और वो वर्नियर कैलिपर्स के लीस्ट काउंट के ट्वाइस है। और वर्नियर कैलिपर्स का लीस्ट काउंट जो है वो वन बाई फोर्टी सेंटीमीटर है, वन बाई फोर्टी सेंटीमीटर है। तो पिच जो मेरे पास कैलकुलेट होकर आया स्क्रू गेज का, that is one by twenty centimetre. तो लीस्ट काउंट जो मेरे पास आएगा that is one by number of divisions on circular scale से डिवाइड करते हैं, that is hundred. So this value comes as, centimetre में बात करें तो zero point five into ten raise to the power minus three centimetre. Mm में बात करेंगे तो 0.5 इंटू 10 की power minus two M M. So this value is zero point zero zero five M M. Simple सी बात। तो देखो साहब, पहले वाले ऑप्शन में तो इसका लीस्ट काउंट 0.01 एमएम है तो गलत, दूसरे वाले में 0.005 एमएम है सेम ऑप्शन के साथ, सो सेकंड सेम कंडीशंस के साथ, so second option is the correct answer. तीसरे में कह रहा है if the least count of linear scale of screw gauge is twice the least count of vernier calipers, कि उसका लीस्ट काउंट जो है उसके ट्वाइस के इक्वल है, तो इस least count of linear scale on screw gauge, okay, twice the least count of vernier calipers, मतलब one main scale division of screw gauge is one by twenty centimetre. Vernier calipers का twice the least count of vernier calipers, vernier calipers के लीस्ट काउंट का ट्वाइस है 1 एमएसडी की वैल्यू। तो पिच जो होगा वो कितना होगा? <clears throat> पिच जो है ना डियर, वो वन बाई टेन सेंटीमीटर होगा, क्योंकि पिच में दो लीनियर स्केल मूव, दो लीनियर स्केल डिवीजन मूव कर रहा है, तो दो लीनियर स्केल डिवीजन गया तो वन बाई टेन सेंटीमीटर। फिर उसके लीस्ट काउंट की बात करें स्क्रू गेज के लिए, that is one by ten into में number of divisions that is hundred, so this value comes as zero point one into में टेन की पावर माइनस टू सेंटीमीटर। और यहां से यदि अपन एमएम में बात करेंगे तो this is zero point one into ten की power minus one mm and that value is zero point zero one mm. So according to this the third option is correct answer. Third और फोर्थ दोनों साथ में दिए गए हैं, एक ही मतलब एक कंडीशन के रिगार्डिंग, तो जिनमें से थर्ड सही है, वन और टू में से टू सही है। So for correct answer for this question correct answers are two and three. चलिए जी सर, बात को आगे की ओर बढ़ाते हैं, नेक्स्ट वाले क्वेश्चन की बात करते हैं। ये बहुत फेमस सा क्वेश्चन है ना, मतलब एक दफा तो ये JEE मेंस में आ चुका है। Universal gravitational constant, speed of light और प्लैंक्स कांस्टेंट के बेसिस पर।
मास का डायमेंशनल फॉर्मूला और लेंथ का डायमेंशनल फॉर्मूला। चलिए तो सोल्व करते हैं इसको। <clears throat> क्वेश्चन कुछ ऐसा है that the Planck's constant h, speed of light c and gravitational constant g are used to form a unit of length and mass, then which of the following options are correct? चलिए जी सर, जैसे सबसे पहले अपन मास के लिए बात करते हैं तो हम कहेंगे मास प्रोपोर्शनल आया यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट की पावर ए, एच की पावर बी और एक्स वाई जेड ले लेते हैं, सी आ रहा है ना पहले से। यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट की पावर एक्स, एच की पावर वाई और सी की पावर जेड। मास को अपन ने यहां से देखा, दोनों साइड में डायमेंशनल फॉर्मूला कंपेयर करेंगे, M one L zero T zero. Universal gravitational constant होता है M minus one L three T minus two, इसकी पावर एक्स। देखिए मैंने याद नहीं किया यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट का फॉर्मूला, मैंने इस फॉर्मूले से निकाल लिया है। F R square upon M one M two, F होता है M L T minus two into में एल टू और नीचे अपने पास है M two, so it is M minus one L three T minus two. उसके बाद प्लैंक्स कांस्टेंट अपन पहले ही डील कर चुके हैं एच बाई एफ से, it is M L minus two T minus one raise to the power Y. Now C speed of light L T one minus raise to the power Z. तो इधर से यदि मैं कंपेयर करूंगा तो वन की वैल्यू जो मेरे पास आ रही है, एम की पावर देखिए क्या क्या है, एक तो है माइनस एक्स और यहां अपने पास है वाई, एल की पावर इधर तो है जीरो, इधर है three x plus two y plus z, फिर टी की पावर इधर है जीरो, इधर है minus two x minus y minus z. बोलो सही। देखिए इन दोनों इक्वेशंस को घूर घूर के देखें यदि तो two x plus y plus z is equal to zero, three x plus two y plus z is equal to zero, इसका मतलब एक्स प्लस वाई भी जीरो होगा, इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट कर दो, एक्स प्लस वाई जीरो है, इसका मतलब एक्स की वैल्यू माइनस ऑफ वाई के इक्वल है। जैसे ही अपन इसमें पुट करेंगे one comes as minus of y that is plus y two y, तो वाई की वैल्यू आ गई मेरे पास वन बाई टू, वाई की वैल्यू वन बाई टू आई तो एक्स की वैल्यू जो मेरे पास आई that is minus one by two, मतलब इसकी power minus one by two, h की पावर वन बाई टू। अच्छा, और उसके बाद c के बारे में बात करते हैं तो z के लिए देखिए जैसे ही वैल्यू यहां पुट करेंगे, this value is two x plus y plus z is equal to zero में पुट कर दो, ये अपने पास बना minus one plus one by two plus z is equal to zero. यहां से सोल्व करने पर z की वैल्यू वन बाई टू आ गई, z की वैल्यू वन बाई टू आई तो एक तो ये सही हो गया, g की पावर माइनस वन बाई टू है तो ये वाला गलत हो गया। अब l को लेकर भी बात करनी है, देखिए जब l को लेकर बात करेंगे ना तो अपन एक छोटा सा ही चेंज करेंगे, क्या यहां हो जाएगा जीरो, यहां हो जाएगा वन और यहां हो जाएगा जीरो, बाकी तो इधर तो लिखने का तरीका बिल्कुल सेम रहेगा। तो जब अपन पावर्स को कंपेयर करेंगे तो पहली चीज तो अपन लिखेंगे साहब minus x plus y is equal to zero, तो आप कहेंगे यहां से कि एक्स की वैल्यू किसके इक्वल है, वाई के।
दूसरा, L की power three x plus two y plus z is equal to अपने पास आ जाएगा कितना 1, और वही वाली quantity two x plus y plus z, वो वाली वैल्यू तो t की पावर तो जीरो ही आएगी। यहां से सोल्व करने पर x plus y is equal to 1 आ गया, x one के, x y के इक्वल है तो x और y दोनों की ही वैल्यू जो है वो वन बाई टू आ गई। और z की वैल्यू यदि अपन यहां से सोल्व करेंगे तो z की वैल्यू अपने पास सोल्व करने पर माइनस टू एक्स माइनस में y, तो माइनस में टू बाई टू माइनस में वन बाई टू माइनस में थ्री बाई टू, तो इसके अकॉर्डिंग g की पावर वन बाई टू बिल्कुल आ रहा है साहब, और h की पावर वन बाई टू बिल्कुल आ रहा है। So third and fourth options are also correct. So correct answers for this question are 1, 3 and 4। चलिए जी सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं 11th के बाद। Next one is question number 12। देखिए क्वेश्चन नंबर 12 जो है ना, मतलब दिमाग में आया ना तो खट से होने वाला क्वेश्चन है, बहुत आराम से सोचो, सोच के होने वाला सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन में कहा गया है कि that the energy of a system of a function time t is given as Et is equals to a square e raised to the power minus alpha t, where this alpha is 0.2। या तो इसको a मान लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, या इसको अल्फा कह दो, 0.2 second inverse. The measurement of measurement of A has an error of 1.25% और measurement in the time is 1.5%, और मेरे को एनर्जी कैलकुलेशन में time t is equals to 5 second पर एरर बतलानी है। ठीक है साहब, देखिए क्वेश्चन को बहुत सिंपल वे में लिखेंगे कि एनर्जी जो है वो a square e raise to the power minus alpha t, दोनों तरफ log लगा दो, log E is equals to 2 times of log A minus of alpha t, ऐसा ही कुछ आएगा। तो चलिए आगे यदि अपन इसमें इसको डिफरेंशिएट कर दें तो डिफरेंशिएट करते ये वाला डाटा क्या बना, वन बाई ई साथ में डीई और परसेंटेज एरर कैलकुलेशन के लिए 100। ये वाला data plus minus 2 times of dA by A into 100, और ये वाला डाटा मेरे पास आ गया प्लस अल्फा इंटू में dt into 100। But t को डिफरेंशिएट किया 1 आया और साथ में t का dt लगा दिया अपन ने, बोलो हाँ या ना, बोले हाँ। अब सुनना मेरी बात को, एक्चुअली में dt by t into में 100, ये वाला जो डाटा मेरे को गिवन है ना, ये 1.5% गिवन है, देखिए ये रहा, और यही इसीलिए समय t is equal to 5 second दिया गया है कि dt by into 100 की वैल्यू अपने को लिखनी हो तो that value will be 7.5%। बोलो हाँ या ना। तो यहां पर जैसे ही अपन वैल्यू पुट करेंगे, देखिए इसमें 2 times dA by d into 100, dA by d into 100 is 1.25 plus में alpha is 0.2 and this data is what 7.5। बोलो हाँ या ना। तो वैल्यू जो अपने पास आ रही है, this value is coming as 2.5 plus this value is 75 into 0.2, 75 into 2 that is 150, दो पॉइंट पे लगाना है, that is 1.5। So the error in the calculation of energy as a function of time is 4%। Maximum permissible error, maximum जो उसमें परसेंटेज एरर अपने को मिलेगी that will be 4%। बोलो ठीक है क्या सर? चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 13।
13 फिर एक यूनिट डायमेंशन पर बेस्ड क्वेश्चन है और इसके लिए मेनली अपने को डायमेंशनल फॉर्मूला याद होने चाहिए। क्वेश्चन देखिए क्या कहा गया है कि in terms of potential difference, electric current, permittivity, permittivity and the speed of light c, the dimensional correct equation अपने से पूछी गई है। तो इसमें दो ऑप्शंस करेक्ट है, एक तो फर्स्ट वाला करेक्ट है और एक थर्ड वाला करेक्ट है। अपन दोनों को देख लेते हैं ना। एक डिफरेंट सा अप्रोच बतला रहा हूं। वैसे तो आप रखना चाहें तो डायमेंशनल फॉर्मूला रख के प्रूव कर सकते हैं कि कौन सा इक्वेशन करेक्ट आ रहा है। थोड़ा सा एक डिफरेंट सा अप्रोच कि जैसे म्यू नॉट I square जो होता है ना, यदि दो करंट कैरिंग वायर होते हैं ना, जिनमें से दोनों में से करंट I flow कर रहा होता है, तो उनमें फोर्स पर यूनिट लेंथ जो होता है वो mu naught I square divided by two pi d होता है। इसके बेसिस पर वन एम्पियर को डिफाइन करते हैं। तो म्यू नॉट I square जो है वो एक्चुअली फोर्स का डायमेंशनल फॉर्मूला है। बोलो हाँ या ना? मतलब लेफ्ट हैंड साइड फोर्स का डायमेंशनल फॉर्मूला है। अब राइट हैंड साइड में एप्सिलॉन not we square है ना, एप्सिलॉन not we square जो है, वी जो है उसको लिख सकते हैं ई इंटू डी। बोलो हाँ है ना, electric field into D, dimensional form में बात कर रहा हूं मैं, वैसे नहीं बात कर रहा हूं। Epsilon naught E square into D square है ना। अच्छा, एप्सिलॉन not E square जो है वो डायमेंशनल फॉर्मूला होता है एनर्जी डेंसिटी का। तो एनर्जी डेंसिटी जो है that is energy upon volume, half epsilon naught E square electric field की एनर्जी इनटू में डी स्क्वायर। अच्छा जी, अब एनर्जी जो है वो वर्क के इक्विवेलेंट होता है, वर्क के इक्विवेलेंट होता है तो W into D divided by volume वैसे डी क्यूब के इक्विवेलेंट होता है इनटू में D, sorry energy is work के इक्विवेलेंट होता है, वर्क जो होता है वो फोर्स इनटू डी, तो यू को अपन लिख सकते हैं एफ डी। तो यहां से डी क्यूब से अपना डी क्यूब सही हो गया, और ये भी किसके इक्विवेलेंट आ रहा है, फोर्स के इक्विवेलेंट आ रहा है। इसका मतलब फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है वो तो करेक्ट है साहब, बोलो सही है। अच्छा, अब चलिए थर्ड वाले ऑप्शन के रिगार्डिंग बात करते हैं ना। थर्ड वाला जो ऑप्शन है वो एप्सिलॉन not CV है ना, V is the potential difference, C बोला जाए तो किसके रिगार्डिंग है, सी स्पीड ऑफ लाइट के रिगार्डिंग है। बोले जी ठीक बात है। तो I is equal to, I जो होता है वो चार्ज होता है, charge is Q by T। बोलो हाँ कि ना, बोले हाँ। अच्छा जी, यहां पर एप्सिलॉन not CV जो है, V is the potential difference, epsilon naught <clears throat> A divided by L, ये अपने पास जो है ये कैपेसिटेंस का डायमेंशनल फॉर्मूला होता है। तो A by L लिखा है, इसका मतलब डायमेंशनली मैंने L से मल्टीप्लाई किया तो डायमेंशनली मैं L से डिवाइड करूंगा, और इधर वाली साइड में स्पीड ऑफ लाइट जो है वो L T minus one, ये पोटेंशियल डिफरेंस V, बोलो ठीक है। ये अपने पास कैपेसिटेंस का डायमेंशनल फॉर्मूला होता है epsilon naught A by D।
और इनटू में सॉरी कैपेसिटेंस का डायमेंशनल फॉर्मूला, और ये होता है पोटेंशियल डिफरेंस का डायमेंशनल फॉर्मूला। तो कैपेसिटेंस और पोटेंशियल डिफरेंस का डायमेंशनल फॉर्मूला होता है चार्ज के इक्विवेलेंट। अब इधर से ये तो कैंसिल आउट हो गया और ऊपर जो है वो टी माइनस वन बचा, जिसको मैं क्या लिख सकता हूं, we can write it like Q by T. बोलो हाँ या ना। अप्रोच समझे क्या? मैंने कहा एप्सिलॉन नॉट सीवी जो है वो एप्सिलॉन नॉट को मैंने एरिया बाय लेंथ से मल्टीप्लाई किया, तो ओवरऑल मैंने ऊपर एल स्क्वायर नीचे एल, तो एक एल से ऊपर मल्टीप्लाई किया तो नीचे एल से डिवाइड कर दिया, डायमेंशनली बात कर रहा हूं। तो ये कैपेसिटेंस का डायमेंशनल फॉर्मूला, कैपेसिटेंस इनटू में potential difference, that is the dimensional formula of charge, length से लेंथ का डायमेंशनल फॉर्मूला तो कैंसिल आउट हो गया, टी इनवर्स बचा, Q into T inverse that is Q by T, that is equivalent to current. So the third option is also correct answer. बोलो ठीक है क्या सर? चलिए आगे बढ़ाते हैं, नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की बात करें। The next one is question number 14। ये भी कुछ ऐसा सही है, मतलब दिमाग में वो चीज क्लिक कर जाए ना तो बहुत आसान सी चीज है ये क्वेश्चन। चलिए क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि that the length scale depends on the permittivity of a dielectric material, Boltzmann constant and the absolute temperature and the number per unit volume of, of certain charged particle. Okay, per unit volume में है, मतलब, अ, n का डायमेंशनल फॉर्मूला लिखना चाहेंगे तो n का डायमेंशनल फॉर्मूला L minus three आएगा, नंबर का तो कुछ होगा नहीं, वन बाई वॉल्यूम करना है तो volume n minus three, L minus three. And the charge Q carried by each of the particle, which of the following expression for L is dimensionally correct? L के लिए कौन सा डायमेंशनली करेक्ट ऑप्शन है? देखिए बेटा जी, यदि आप चारों ऑप्शंस को घूर घूर के देखते हैं, है ना, तो चारों ऑप्शंस में क्यू स्क्वायर बाई एप्सिलॉन है और उसके डिनोमिनेटर में केबी बाई टी है। देखिए यहां भी Q square by epsilon KB by T, Q square by epsilon KB by T, यहां भी क्यू स्क्वायर बाई एप्सिलॉन उसके डिनोमिनेटर में केबी बाई टी, और यहां भी Q square by epsilon denominator में केबी बाई टी। तो इसका डायमेंशनल फॉर्मूला निकाल लें अपन, क्यू स्क्वायर बाई एप्सिलॉन साथ में केबी बाई टी। थोड़ा सा अलग अप्रोच लगाते हैं। यदि दो चार्ज पार्टिकल्स Q1 और Q2 are distance पर होते हैं तो एनर्जी का फॉर्मूला होता है K Q, K Q one Q two या फिर Q one Q two upon four pi epsilon into में आर। तो क्यू स्क्वायर बाई एप्सिलॉन जो है उसका dimensional formula, Q square by epsilon जो है उसका डायमेंशनल फॉर्मूला you are के इक्वल है, you energy है, बोलो हाँ या ना, बोले हाँ। और divided by KB by T करता हूं यदि मैं, तो केबी बाई टी एनर्जी है, तो क्यू स्क्वायर बाई एप्सिलॉन ये you by are के इक्वल है और divided by KB by T किया तो ये केवल आर के इक्विवेलेंट बचेगा। मतलब इसका जो डायमेंशनल फॉर्मूला है वो केवल एल के इक्विवेलेंट है। बोलो हाँ या ना, बोले जी ठीक है। अब चारों ऑप्शन खट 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 चेक कर लो। पहले वाले क्वेश्चन में कहा गया है एन, एन होता है एल माइनस थ्री इंटू में क्यू स्क्वायर बाई एप्सिलॉन, ये एल के इक्विवेलेंट, एल माइनस टू बाहर निकल कर आया L minus one, so this is the incorrect answer. दूसरे वाले में <clears throat> Q square by epsilon साथ में के बी बाई टी डिनोमिनेटर में है, तो ये तो एल और नीचे एल माइनस थ्री, तो ऊपर जाकर एल, नीचे एल माइनस टू, ऊपर जाकर L plus two, under root निकालेंगे तो L. So the second option is correct. Third वाले में क्यू स्क्वायर बाई एप्सिलॉन साथ में के बी बाई टी एल के इक्विवेलेंट है और ये एन की पावर टू बाई थ्री है, तो एन की पावर टू बाई थ्री मतलब एल माइनस टू, यहां से सोल्व किया तो एल माइनस वन आया, तो ये एल की पावर वन बाई टू आया। So this is also incorrect answer. Fourth वाले में यदि मैं बात करता हूं, so this is Q square by epsilon, ये तो एल के इक्विवेलेंट है और ये एल माइनस वन के इक्विवेलेंट है, एन की पावर वन बाई थ्री है ना बेटा, तो ऊपर गया तो दोनों एल टू बन गए, एल टू का अंडर रूट निकाला तो वो एल के इक्विवेलेंट मतलब लेंथ के इक्विवेलेंट आ रहा है। So the second and fourth answers are correct. चलिए जी सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। Next one is question number fifteen. fifteen vernier calipers पर आया, सबसे शानदार क्वेश्चन है अब तक के इतिहास में, क्योंकि हम हमेशा वो करते हैं जिसमें एमएसडी वीएसडी से बड़ा होता है। JEE में एक क्वेश्चन पूछा गया है जिसमें वीएसडी एमएसडी से बड़ा है, तो फिर उस क्वेश्चन को कैसे अप्रोच लगाएंगे। चलिए वन बाय वन बात करेंगे। पहले जब एमएसडी वीएसडी से बड़ा है, फिर जब वीएसडी एमएसडी से बड़ा है। क्वेश्चन देखिए क्या कहा गया है कि there was two vernier calipers both of which have 1 centimeter divided into equal divisions, 10 equal divisions on main scale. इसका मतलब 1 एमएसडी जो मेरे पास आना है that is 1 by 10 centimeter. अच्छा जी, the vernier calipers or one of the calipers C1 has 10 equal divisions corresponds to 9 main scale divisions. पहले C1 के रिगार्डिंग बात कर रहे हैं, इसके रिगार्डिंग तो इसमें मेरे पास 9 वीएसडी जो है, सॉरी 10 वीएसडी जो है वो 9 एमएसडी के इक्वल है। इसका मतलब 1 वीएसडी जो है वो 9 बाई 10 एमएसडी के इक्वल है। तो इस वाले केस में लीस्ट काउंट जो होता है वो 1 एमएसडी माइनस 1 वीएसडी होता है। 1 एमएसडी माइनस में 1 VSD, that value is 1 by 1 minus 9 by 10, that is 1 by 10 MSD. 1 MSD is 1 by 10 centimeter, so this value is 1 by 100 centimeter. अच्छा जी साहब, अब यदि मैं रीडिंग देखना चाहूं तो देखिए ये तो 2.8 है, इसके बाद वर्नियर स्केल का जीरो है, तो मैन स्केल रीडिंग तो होगी 2.8, और वर्नियर स्केल का जो 5 6 7 सेवंथ वाला जो पार्ट है वो मैन स्केल के किसी एक पार्ट के साथ कोइंसाइडिंग है, तो रीडिंग हो जाएगी पॉइंट टू पॉइंट एट प्लस में one by hundred seven in zero point zero one least count into में n that is seven, so this value comes as two point eight seven centimetre. इसका मतलब C1 की रीडिंग तो 2.87 सेंटीमीटर है, और इस क्वेश्चन में अगले को इंटरेस्ट जो है ना, JEE को इंटरेस्ट एक्चुअली C2 की रीडिंग में था, C1 की रीडिंग में था ही नहीं। देखो 2.87 के तीन ऑप्शन पड़े हैं, रीडिंग C2 की जो है ना वो मजेदार आएगी। तो चलिए सर C2 वाले के रिगार्डिंग बात करते हैं। C2 के रिगार्डिंग बात करें तो C2 में एक्चुअली हो क्या रहा है कि C2 वाले में अपने पास 10 भाग जो है मुख्य पैमाने के वर्नियर स्केल के 10 भाग मुख्य पैमाने के 11 भागों के बराबर है, मतलब वीएसडी एमएसडी से बड़ा है। तो 10 वीएसडी जो है वो 11 एमएसडी के बराबर है। इसका मतलब 1 वीएसडी जो है वो 11 बाई 10 एमएसडी के बराबर है। मतलब ये वाली वैल्यू 0.11 सेंटीमीटर है। 1 वीएसडी जो है वो 0.11 है और 1 एमएसडी जो है वो 0.1 सेंटीमीटर है। बोले जी ठीक है। अच्छा, तो अब इस टाइप के क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए क्या करते हैं, देखिए एक्चुअली में तो हमारी रीडिंग जो है, मतलब इन दोनों के बीच में एक्चुअली थोड़ा सा डिफरेंस था। मतलब ये ऐसा था कि जैसे ये थर्ड वाला पार्ट है, ये 2.9 है, ये 2.8 है और ये यहां से शुरू हो रहा था। तो रियली में तो आपकी जो रीडिंग है बेटा जी वो यही तो है, बोलो हाँ या ना। रियल जो रीडिंग है ना आपकी वो 2.8 प्लस में this difference, क्योंकि वर्नियर स्केल स्लाइड होते होते यहां तक पहुंचा है। हम यदि स्लाइट डिफरेंस की वैल्यू कैलकुलेट कर पाएंगे तो हमारा क्वेश्चन सोल्व हो जाएगा। ठीक बात है साहब। अब यहां से आप चले तो ये दोनों मैच जहां कर रहे हैं वो ये वाला पॉइंट है, मतलब सेवंथ डिवीजन फिर से कोइंसाइडिंग है, सेवंथ डिवीजन फिर से कोइंसाइडिंग है, that is 3.1, 3.2, 3.3, 3.4, 3.5। This value is, थोड़ा सा डायग्राम में गड़बड़ हुआ है, let me check the source. तो इसमें जो है वो एक्चुअली ऐसे डायग्राम में लगेगा थोड़ा सा गड़बड़ हुआ है, ये हो रहा तो ये वाला पार्ट ही इसके साथ कोइंसाइडिंग है, मतलब वर्नियर स्केल जो है इसका सेवंथ वाला जो पार्ट है मेन स्केल के 3.6 वाले पार्ट के साथ कोइंसाइडिंग है। अब जरा सुनना बात को, ये 3 है, ये 3.1, 3.2, 3.3, 3.4, 3.5, 3.6, ठीक है। इसके साथ वर्नियर स्केल का सातवां पार्ट कोइंसाइडिंग है। तो मैंने कहा आप यहां तक जब आए तो चल के आए 2.8, और यहां तक जब पहुंचे तो आप पहुंचे एक्चुअली में मेन स्केल पर 2.8 प्लस में 0.8, बोलो हाँ या ना। 2.8 यहां तक और 8 पार्ट आगे, 1 2 3 4 5 6 7 8, तो 2.8 प्लस 0.8, और नीचे वाले में आप 2.8 पहुंचे, उसके बाद x चले और वर्नियर स्केल के 7 डिवीजन चले, तो आप चले 2.8 plus x plus vernier scale के 7 डिवीजन, और वर्नियर स्केल का एक डिवीजन जो है वो 0.11 सेंटीमीटर के इक्वल है, तो 0.11 इंटू में 7, तो यहां से x की वैल्यू सोल्व करेंगे, that is 0.8 minus में 0.77, तो x की जो वैल्यू मेरे पास आ रही है that value is coming as 0.03 centimetre. बोलो हाँ या ना। तो जो रीडिंग हुई वो रीडिंग कितनी है? बोले जी साहब रीडिंग तो है 2.8 प्लस में x, इन दोनों के बीच का ये वाला डिफरेंस, क्योंकि वर्नियर स्केल जीरो से स्लाइड करना शुरू करती है, स्लाइड करती करती यहां तक ही तो पहुंची है वर्नियर स्केल का जीरो।
तो इसके पीछे जो भी है that is the length. तो 2.8 प्लस में x की बात करेंगे तो 2.8 प्लस में x, x की वैल्यू है 0.3, तो इस वाले केस में आंसर जो अपने पास आएगा that fourth one is the correct answer, 2.87 plus two point, uh, 2.87 C1 का और C2 का जो आंसर होगा that will be 2.83। ये थोड़ा सा अलग अप्रोच का क्वेश्चन था बिल्कुल। चलिए जी सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट वाला अपने पास क्वेश्चन नंबर 16। 16 में देखिए क्या कहा गया है कि in an experiment to determine the acceleration due to gravity g, the formula used for the time period for a periodic motion is capital T is equals to 2 pi under root में 7 capital R minus small r by 5z. The values of capital R and small r, this and this respectively. The five successive measurements of time period are found to be this, this, this and this. The least count of watch used for measurement of time period is this. Which of the following statement is true? देखिए इसमें टाइम पीरियड को मेजर किया गया इस फॉर्मूले से, जिसके बेसिस पर जी में परसेंटेज एरर बतलानी है, लेकिन कुछ कैलकुलेशंस और की गई है जिनके बेसिस पर हम स्मॉल are और कैपिटल टी में भी परसेंटेज एरर की बात करेंगे। यदि मैं कैपिटल स्मॉल are में एरर की बात करता हूं तो ये अपने पास हो गया वन बाई टेन इंटू में हंड्रेड, that value is 10%। मतलब स्मॉल are के कैलकुलेशन में जो परसेंटेज एरर है वो 10% की है। अच्छा जी, फिर टाइम पीरियड के कैलकुलेशन में जो परसेंटेज एरर है, टाइम पीरियड की पाँच वैल्यूज दी गई है, कौन कौन सी? 0.52, 0.56, 0.57, 0.54 एंड 0.59। तो जो मीन टाइम अपने पास आएगा that will be 9 और 4 13, 7 20, 26 और 2 38, 8 3 15, 25 और 3 28, 2.88 divided by 5, this value comes as 0.53। तो ये जो अपने पास आ रहा है <clears throat> एक अपने सही है 20, 26 और 2 28, 27 आएगा ना यार, 7 आएगा, तो ये 2 आया, ये 2 आया तो ये 5 आ गया, 228, 5 3 3 बोले तो 6, सो 0.556 सेकेंड, मतलब मीन टाइम जो है वो ये आ रहा है। तो अप्रोक्सीमेटली दो डिजिट तक राउंड ऑफ करेंगे तो it is 0.56 second. Mean time जो अपने पास आ रहा है ना कैलकुलेट होकर वो 0.56 आ रहा है। तो डेल्टा टीएम की यदि बात करता हूं, mean absolute error that is 0.04 plus 0 plus 0.01 plus 0.02 plus 0.03 divided by 5, so it is 3 4 8 10 5 5, that is 0.02।
तो डेल्टा टीएम जो मेरे पास आया वो 0.02 आ गया। अच्छा जी, टी मीन इतना आया, तो टाइम के परसेंट, टाइम में परसेंटेज एरर जो होगी that is 0.02 divided by 0.56 multiplied with 100। यदि अपन इसको सोल्व करते हैं तो इसमें ये वाला जो ऑप्शन आता है सेकंड वाला कि टाइम पीरियड इज 3.57%, मतलब टाइम में जो एरर है टाइम पीरियड में वो 3.57% की है, that is the correct answer. अच्छा, अब उसके बाद जी में एरर पूछी गई है, तो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन में एरर की यदि मैं बात करूं, सबसे पहले तो उसके फॉर्मूले की बात करते हैं। टाइम पीरियड का जो फॉर्मूला मेरे पास आ रहा है that is given as t is equal to 2 pi, साथ में capital R minus small r divided by 5g। तो यहां से g की वैल्यू अपन रख सकते हैं 2 पाई, साथ में capital R minus small r divided by T square. बोलो हाँ या ना? बोले हाँ। अब सबसे पहले तो capital R minus small r को अलग से डील कर लेते हैं। Capital R minus small r की वैल्यू जो अपने पास आ रही है that is this plus this, तो ये अपने पास आ गया capital R minus small r is 20 plus minus 2 mm, दोनों में मीन एब्सोल्यूट एरर ऐड होंगी। बोले जी ठीक है। तो यहां से यदि मैं delta g divided by g into hundred की बात करता हूं, that is 2 times of delta t divided by t into hundred plus में 2 टाइम्स ऑफ इस क्वांटिटी को लेट सपोज एल कह देते हैं, 2 times of delta L divided by L multiplied with 100। यदि अपन इसको सोल्व करते हैं तो अप्रोक्सीमेटली जी में जो परसेंटेज एरर आ रही है that percentage error is coming as 11%। तो इस वाले केस में 1 भी करेक्ट ऑप्शन है, second is also correct and the fourth option is fourth option is also correct. बोलो जी ठीक बात है क्या? चलिए जी सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। 16 के बाद the next one is question number 17। देखिए क्या कहा गया कि that a person measures the depth of a well by measuring the time interval between dropping a stone and receiving the sound of impact with the bottom of the well. The error in his measurement of time delta t is 0.01 second and he measures the depth of the well to be capital L is equals to 20 meter. Take the acceleration due to gravity z this, the velocity of sound is this, then the fractional error in the measurement delta L by L is closest to. कि बंदे ने गया स्टोन डाला, कुछ टाइम बाद खट छप से आवाज आई, तो उसमें साउंड में टाइम जो लगा उसको आने में, वो मैं कहूंगा साहब इसको आने में जो टाइम लग रहा है वो two L by G plus में एल बाई थ्री हंड्रेड का लग रहा है। क्यों? पहले तो स्टोन को जाने में जो टाइम लगा एल डिस्टेंस जाने में, फिर वहां से साउंड को एल डिस्टेंस आने में जो टाइम लगा वो अपने पास ये टाइम लगा। बोलो सही बात है क्या सर? बोले जी ठीक है। अब यहां से यदि मैं डीएल बाई एल की बात करनी है, एल की वैल्यू अपने पास 20 है, डीएल बाई एल में बतलाना है कि परसेंटेज एरर कितनी है, तो हमने कहा जी सब देखो इसको यदि डिफ्रेंशिएट करें तो dt is equal to Two by g that can be written as L by five, तो वन बाई रूट फाइव को तो ऐसे लिख दो, ये रूट एल है तो रूट एल को लिखा one by two root L into में डेल्टा एल प्लस में ये वाला डाटा आया delta L divided by three hundred. बोलो यस और नो? अरे सही बात है क्या? अच्छा जी, अब डेल्टा टी की वैल्यू जो है वो 0.01 गिवन है। यहां से यदि मैं इसको सोल्व करता हूं, एक दफा देखना जरा, डेल्टा टी 0.01, ऊपर वाला डाटा तो डेल्टा एल, नीचे वाला डाटा 2 तो है, and this is 5 and L is 20, plus में this data is delta L divided by 300। अब इसको सोल्व करेंगे तो 5 into twenty that is 100, 100 का अंडर रूट निकाला तो कितना 10, 10 20, डेल्टा एल को तो कॉमन डाला, 1 by twenty plus 1 by three hundred, that value comes as 16 by 300, 0.01। तो डेल्टा एल जो मेरे पास आया that is 3 by 16। बोलो हाँ, हमें डेल्टा एल बाई एल बतलाना है इंटू 100, आंसर में वैसे ही दिया गया है, तो delta L by L into 100, that value is 3 by 16, साथ में 1 बाई 20 मल्टीप्लाइड विथ 100। बोलो हाँ या ना? बोले हाँ। ये कैंसिल आउट हुआ 5 टाइम्स। अच्छा जी, तो this is 15 divided by 16, तो 15 बाई 16 यदि अप्रोक्सीमेटेड वैल्यू की बात करते हैं तो approximated error in the measurement of percentage error in the measurement of length will be 1% depth. बोल दो, बोलो हाँ या ना, पक्का? चलिए जी सर आगे बढ़ाएं बात को, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें। Next one is question number 18। तो जी सर 18 में कहा जा रहा है कि consider an expanding sphere of instantaneous radius R, कि एक स्फीयर है जो एक्सपेंड है, एक्सपेंड हो रहा है, whose total radius, radius remains constant, उसकी टोटल रेडियस जो है वो कांस्टेंट है। Okay, the expansion is such that instantaneous density remains uniform throughout the volume. Okay, the rate of fractional change in density is constant. The velocity v of any point of the sphere of expanding sphere is proportional to. देखिए पहले तो क्वेश्चन को समझते हैं कि ये एक एक्सपेंडिंग स्फीयर है और ये स्फीयर ऐसे एक्सपेंड हो रहा है, किसी टाइम पर रेडियस कुछ, किसी टाइम पर रेडियस कुछ, किसी टाइम पर रेडियस कुछ, स्फीयर जो है वो एक्सपेंड हो रहा है, बट इसका मास कांस्टेंट है। यदि इसका मास कांस्टेंट है तो mass can be written as rho into four by three pi R cube. बोलो हाँ या ना? बोले हाँ। अब इसमें एक और टर्म को कांस्टेंट दिया गया है, that is 1 by rho d rho by d t, it is a constant, let suppose it is k. Mass constant है और रो में जो चेंजिंग रेट है वो कांस्टेंट है, और किसी भी पॉइंट की सरफेस पर जो पॉइंट है उसकी स्पीड, तो इसकी स्पीड जो होगी वो dr by D T होगी, और उसका रेडियस के साथ क्या रिलेशन होगा हमें वो बतलाना है। बोले जी ठीक है। तो अपन ने कहा देखो यदि इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो इधर तो जीरो, सही बात। इसको करेंगे एरर वाले टर्म्स में, तो इसको लिखेंगे वन बाई रो साथ में डी रो, और इसको लिखेंगे three times D R by R. बोलो हाँ या ना? बोले जी ठीक है। तो हमने कहा D R by R is equal to minus one by rho साथ में डी रो साथ में बाई थ्री, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो D R by D T is equal to minus में R one by rho D rho by D T साथ में थ्री। बोलो हाँ या ना? तो यहां से देखिए ये वाला टर्म तो जो है ये सारा का सारा कांस्टेंट है, D R by D T जो है that is we, और यहां से अपन बोल सकते हैं कि स्पीड जो आ रही है that is proportional with the radius. मतलब इस वाले केस का करेक्ट आंसर जो अपन देंगे then third one is the correct answer. बोलो ठीक है क्या सर? चलिए अगले केस की बात करते हैं। नेक्स्ट एक क्वेश्चन है, बहुत इजी सा वेक्टर पर बेस्ड क्वेश्चन है। एक्चुअली में तीन वेक्टर्स है ना, कुछ इस टाइप से। इधर वेक्टर P है, इधर वेक्टर Q है और इधर वेक्टर S है, और ऐसे एक वेक्टर ये वाला वेक्टर R है, ये P और ये Q। तो R की वैल्यू जो मैं लिखूंगा that will be Q minus P। बोलो हाँ या ना? यही लिखा गया है। और ये वाली जो वैल्यू है ये B times of R है। देखिए इस ट्राइंगल में यदि मैं बात करता हूं, चलिए पहले क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं कि तीन वेक्टर्स हैं P Q R और shown in the figure, S may be any point on the vector R, the distance between the point P and S is BR, the general relation between vectors P, Q and S, P, Q और S के बीच जनरल रिलेशन चाहिए, मतलब ओवरऑल मैं S vector कैलकुलेट कर रहा हूं। अच्छा जी, तो <clears throat> बड़े वाले ट्रायंगल में P vector plus R vector is equal to Q vector, तो R vector is equal to Q minus P। और इस छोटे वाले ट्रायंगल में जो कुछ इस टाइप से है, this is P vector, this is BR vector and this one is S vector. So S vector will be P vector plus BR vector. Now what is R vector? R vector is Q minus P, so it is P plus B times Q vector minus P vector. So this will be 1 minus B times of P vector plus B times of Q vector. बोलो ठीक बात है क्या सर? पक्का? तो इसके अकॉर्डिंग यदि अपन करेक्ट आंसर की बात करते हैं तो second one is the correct answer. चलिए जी सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। Next one is question number 20। 20 में कहा गया कि दो वेक्टर्स हैं ए और बी, और इनको कुछ ऐसे डिफाइन किया गया कि that vector A is A i cap and vector B is A cos omega t i cap plus A sin plus sin omega t j cap, where A is a constant and omega is pi by six. Okay, <clears throat> ये कहा गया है कि A plus B का जो मैग्नीट्यूड है वो root three times A minus B है। किसी particular time t is equal to tau के लिए, तो मेरे को वो t is equal to tau calculate करना। देखिए a plus b की बात करेंगे तो it is a square plus b square plus twice a dot b, square कर दिया तो, and it is three times a square plus b square माइनस में 2 टाइम्स ए डॉट बी। बोलो हाँ कि ना। अब इसको इधर ले आए तो ये 2 टाइम्स ए डॉट बी है और ये 3 times 6 times A dot B है। So this data will be 8 times A dot B and here it is 3 times A square plus B square. A का मैग्नीट्यूड स्मॉल है और बी का मैग्नीट्यूड भी स्मॉल ए आएगा, तो it is A square plus A square, minus में उधर वाला आया two A square. This data is 3 into two six A square minus में two A square, that is four A square. और इधर जब इसको डॉट मल्टीप्लाई करेंगे, देखिए इसका डॉट प्रोडक्ट इसके साथ, तो A I cap dot product with A cos omega t I cap plus A sine omega t J cap. तो ये तो हो गया ए स्क्वायर और ये वाला हो गया जीरो, तो A dot B is A square, so it is eight A square साथ में कॉस ओमेगा टी। तो यहां से जो टर्म मेरे पास निकल कर आ रहा है cos omega t, that is one by two. इसको डॉट प्रोडक्ट करोगे तो ये A square cos omega t आएगा ना। अब cos omega t one by two आया तो इसका मतलब ओमेगा टी की वैल्यू किसके इक्वल है? बोले जी पाई बाई थ्री। ओमेगा किसके इक्वल है? Pi by six. पहली बार time t is equal to tau के लिए हो रहा है तो टाइम की वैल्यू पाई बाई थ्री साथ में omega that is pi by six. तो यहां से मेरा जो टाइम कैलकुलेट होकर आ रहा है that time is coming as two seconds. बोलो ठीक है क्या सर? अच्छा चलिए ट्वेंटी के बाद नेक्स्ट वाले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगले जो चार क्वेश्चंस हैं वो एक्चुअली दो दो क्वेश्चंस है पैराग्राफ बेस्ड, मतलब पहले कुछ इंफॉर्मेशन दी गई है और अपने को कुछ क्वेश्चन सोल्व करने हैं। क्वेश्चन है कि in electromagnetic theory the electric and magnetic phenomena are related to each other. Okay, therefore the dimension of electric and magnetic quantities must also be related to each other. In the questions below, E and B stands for dimensions of electric and magnetic field respectively, while epsilon naught and mu naught stand for dimensions of permittivity and permeability of free space respectively. L and T are dimension of length and time respectively. All the quantities are given in SI units. और अपने को एक रिलेशन बतलाना कि E और B के बीच क्या रिलेशन होता है। देखिए क्वेश्चन बहुत आसान है। यदि आपको वेलोसिटी सेलेक्टर याद है, लोरेंज फोर्स के टाइम अपन करते हैं जिसमें QVB की वैल्यू QE के इक्वल लेकर आते हैं, तो आपका E जो है वो BV के इक्वल आता है। तो अपन लिखे यहां से E का dimensional formula is equal to B का डायमेंशनल फॉर्मूला और V का डायमेंशनल फॉर्मूला हो गया L T minus one. तो यहां से सीधा सीधा थर्ड वाला जो आंसर आ रहा है dear, that is the correct answer. Simple सा फंडा है। क्वेश्चन नंबर 22 जो है बिल्कुल सेम पैराग्राफ लिखा गया है और म्यू नॉट और एप्सिलॉन not के डायमेंशंस के बारे में बात की गई है। तो यदि आपको स्पीड ऑफ लाइट का एक फॉर्मूला याद हो, that is one upon under root mu naught epsilon naught, तो यहां से यदि मैं लिखना चाहूं तो देखिए mu naught can be written as one upon an epsilon naught divided by C square. तो म्यू नॉट का जो डायमेंशनल फॉर्मूला है वो epsilon naught raise to the power minus one और C L T minus one है ना, तो इसकी पावर माइनस टू बोला जाए तो एल की पावर माइनस टू और टी की पावर प्लस टू, साथ में एप्सिलॉन नॉट की पावर माइनस वन। तो फोर्थ वाला जो आंसर अपने पास आ रहा है that is the correct answer. Clear है क्या सर? मतलब फॉर पैराग्राफ में केवल एक इंफॉर्मेशन देकर बोनस फॉर्म में बस क्वेश्चन बांटा गया था, जिसको कैच हो गया। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। चलिए जी सर आगे बढ़ाते हैं बात को। अगले जो दो क्वेश्चन है 23 और 24, वो भी एक्चुअली कुछ उसी टाइप के क्वेश्चन है। मतलब पैराग्राफ में इंफॉर्मेशन है और जिसको बिना पढ़े आराम से बहुत इजीली क्वेश्चन सोल्व हो रहा है। जैसे तो इसमें तो सीरीज के एक्सपेंशन के बारे में एक्सप्लेन किया गया है ना। अब आप सोचो, देखो आर की value one minus A upon one plus A है और मेरे को इसमें डेल्टा आर में एरर जो है ना वो डिटरमाइन करनी है। तो मैंने कहा एक काम करते हैं, तो आर के परिकलन में त्रुटि डेल्टा आर का मान पूछा गया है। हमने कहा जी हमारा जो फंक्शन दिया गया ना वो दिया गया one minus A upon one plus A. तो अपन ने कहा साहब D R is equal to it is one plus A का स्क्वायर, साथ में one plus A zero, one minus A one, minus में वन माइनस ए इंटू में one plus A that is zero plus में वन और साथ में न्यूमरेटर में डी ए लगा देंगे। अब ये वाला data minus one one multiply minus one, ये ए मल्टीप्लाई हुआ तो माइनस ए, माइनस में ये वाला मल्टीप्लाई हुआ तो ये वाला टर्म अपने पास आ गया माइनस वन और ये वाला डाटा आ गया मेरे पास प्लस में A divided by one plus A square साथ में डी ए। बोलो हाँ या ना? अब ए से तो ए सही हो गया, this data is minus two, so it is minus two divided by one plus A का स्क्वायर साथ में डी ए, और ये वाला टर्म इधर आ रहा है डी आर। तो देखो सजा के लिखना चाहें तो delta R is equal to plus और माइनस दोनों लेते हैं, two times of delta A divided by one plus A का स्क्वायर। किसी टाइप का कोई एक्सपेंशन जो है वो काम नहीं आ रहा है इस वाले केस में। डायरेक्टली यदि अपन आंसर की बात करते हैं बेटा, then second one is the correct answer. बोलो ठीक है क्या? बाकायदा आप एक्सपेंशन से भी कर सकते हैं, वन प्लस ए को ऊपर की ओर लेकर जाएंगे फिर उसको एक्सपेंड करेंगे, सीधा ऐसे भी कर सकते हैं। बोलो ठीक है क्या? अच्छा, सिमिलरली क्वेश्चन नंबर 24 के रिगार्डिंग यदि मैं बात करता हूं कि एक एक्सपेरिमेंट है, इस एक्सपेरिमेंट में initially number of radioactive nuclei 3000 है और यह मिला कि एक सेकंड के बाद नंबर ऑफ न्यूक्लियाई जो डीके हो गए वो बने 1000 प्लस माइनस 40, तो बचे कितने? 2000 प्लस माइनस 40। बोलो यस और नो? बोले हाँ।
For delta x very very less than 1 mod x 1 plus log 1 plus x is x up to first power of x, the error delta lambda in the determination of decay constant lambda, decay constant में एरर पूछी गई है। बोले जी ठीक है। तो इसका जो सीधा सीधा फॉर्मूला मेरे पास होता है ना, वो मेरे को याद है कि number of remaining L nuclei n will be n naught e raised to the power minus lambda t। दोनों तरफ log लगा दो तो log n is equals to log n naught minus में lambda t, differentiate कर दो, log n आया 1 by n साथ में dn is equals to lambda is a constant, particularly किसी एक फिक्स्ड टाइम पर अपन ने बात की है, पहले एक सेकंड में, ठीक है साहब। लैम्डा के लिए अपन ने लिख दिया डी लैम्डा, प्लस और माइनस दोनों चलेगा, साथ में टाइम टी, बोलो हाँ या ना। तो इसको मैं लिख सकता हूं that d lambda will be dn divided by n into में क्या, टाइम टी, सीधा सा है, प्लस और माइनस तो एडजस्ट हो गया ना यार, ये प्लस माइनस के साथ चलता है। तो dn जो मेरे पास आ रहा है वो तो आ रहा है 40, नंबर ऑफ न्यूक्लियाई जो रिमेनिंग है, रिमेनिंग नंबर ऑफ न्यूक्लियाई है 2000 divided by time that is 1, यहां से कैंसिल आउट किया, this value is 2 divided by 100, 2 divided by 100, that means that value comes as 0.02। Simply इस वाले क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर अपने पास आ रहा है, that third one is the correct answer. बोलो ठीक है क्या सर? चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। The next one is question number 25। क्या कहा गया 25 में कि that steel wire of diameter 0.5 mm, एक स्टील वायर है, फिर से एक वर्नियर कैलिपर्स का बहुत अच्छा सा क्वेश्चन, वैसे सिंपल सा क्वेश्चन है, कुछ एक्स्ट्रा मतलब लोड वाली चीज नहीं है इसके अंदर। वर्नियर कैलिपर्स और स्क्रू गेज क्वेश्चन करने के लिए मैंने हमेशा कहा है कि बेटा पहले क्वेश्चन को one by one line by line पढ़ो, इंफॉर्मेशन को साथ साथ लिखो, क्वेश्चन बहुत इजीली सोल्व हो जाएगा, केवल फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन होगा। क्वेश्चन में कहा गया कि एक स्टील वायर है जिसका डायमीटर 0.5 mm है, 0.5 mm है स्टील वायर का डायमीटर, तो रेडियस जो होगी वो 5 by two into ten raise to the power minus four metre होगी। अच्छा, फिर उसके बाद वायर का जो यंग्स मॉडुलस दिया गया है वो मेरे को दिया गया है 2 into ten raise to the power 11 newton per metre square. Information लिखते चलते हैं ना। फिर उसके बाद the length of the wire of the load is 1 metre. A vernier scale with 10 divisions is attached to the end of the wire next to the steel wire of reference which a main scale or least count 1 mm, okay, is attached. 10 divisions of vernier scale coincides with 9 divisions of main scale. Initially, vernier scale 0 coincides with the 0 of main scale. If the load on the steel wire is increased by 1.2 kg, the vernier scale which coincides with the main scale division is, मतलब आपने 1.2 kg का एक्स्ट्रा लोड लगाया तो ये देखना है कि एक्सपेंशन होने से वर्नियर स्केल का कौन सा डिवीजन कोइंसाइड करेगा। तो मैंने कहा साहब देखो, <clears throat> जैसे ही अपन ने 1.2 केजी का एक्स्ट्रा लोड लगाया तो डेल्टा एल की वैल्यू जो आती है ना, change in length is equal to F upon A into में वाई इंटू में ओरिजिनल लेंथ एल। फोर्स जो लगा वो 12 का लगा, साथ में डिवाइडेड बाई एरिया हो गया pi R square, R square is five by two into में ten raise to the power minus four का square divided by Young's modulus that is two into ten raise to the power eleven. यहां से अपने पास डेल्टा एल की वैल्यू आ जाएगी। बोलो सही है। दूसरा, वर्नियर स्केल के 10 डिविजन्स जो है वो मैन स्केल के एक डिवीजन के साथ, 9 डिवीजन्स के साथ कोइंसाइडिंग है, तो 1 वीएसडी जो होगा वो 9 बाई 10 एमएसडी के इक्वल होगा। तो यहां से यदि अपन लीस्ट काउंट निकालेंगे तो वो आएगा 1 एमएसडी माइनस में 1 वीएसडी। That value 1 MSD जो मेरे को दिया गया है उसमें यह कहा गया है कि इसके एक एमएम है ना, this is 1 mm and this is 9 by 10 MSD, so it is 1 by 10 MSD। तो ये वाली वैल्यू आ गई 0.1 mm। कि लीस्ट काउंट जो है वो सोल्व होकर मेरे पास 0.1 mm के इक्वल आता है। और यहां से डेल्टा एल जो सोल्व करते हैं ना, वो डेल्टा एल आता है 0.3 mm। इसका मतलब मैन स्केल पर तो रीडिंग किसकी नहीं है, क्योंकि 1 main scale division is equal to 1 mm है, तो ये तो 0.3 mm आ रहा है, मतलब मैन स्केल पर रीडिंग किसकी नहीं है, किसकी कितनी है, वर्नियर स्केल पर किसकी होगी और कितने डिवीजन किसकी होगी, 0.3 mm मतलब कितना डिवीजन किसकी है, 3 डिवीजन किसकी है। तो वर्नियर स्केल के कौन से वाले डिवीजन के साथ कोइंसाइडिंग होगा, तो डियर थर्ड डिवीजन के साथ कोइंसाइडिंग होगा। चलिए जी सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। 25 के बाद the next one is 26। 26 में कहा गया है कि a ball is projected from ground at an angle 45 degree with the horizontal surface, okay? It reaches a maximum height of 120 meter and returns to the ground. Upon hitting the ground first time, it loses half of the kinetic energy, okay? Immediately after the bounce, the velocity of the ball makes an angle 30 degree with the horizontal surface. The maximum height it reaches after the bounce in meter is. देखिए क्वेश्चन कुछ ऐसा है कि बॉल को आपने ग्राउंड से 45 डिग्री के एंगल पर फेंका और ये बॉल जो है वो 120 मीटर का मैक्सिमम हाइट अटेन करती है। ये वाला एंगल है 45 डिग्री। दूसरे केस में ये यहां से 30 डिग्री के एंगल पर निकल रही है और ये कहा गया कि कोलिजन के जस्ट बाद, तो कोलिजन के जस्ट पहले you speed से फेंका है तो यू से ही वापस आएगा। Half of the kinetic energy का लॉस हो गया तो हाफ बच गई, तो कोलिजन के ठीक बाद स्पीड की वैल्यू जो आएगी that will be u by root two. बोलो हाँ या ना? बोले जी ठीक है। पहले वाले केस में जो मैक्सिमम हाइट होगी that maximum height will be u square sine square 45 divided by 2g, that is 120 metre. दूसरे वाले केस में जो मैक्सिमम हाइट होगी उसके बारे में बतलाना है, तो वो स्पीड का square u square by two, साथ में sine square 30 that is 1 by four, साथ में अपने पास आया 2g। तो एक्स्ट्रा की बात करूं तो नीचे 4 वाला टर्म एक्स बाई बाकी तो u square by four g आ रहा है, ये भी u square by four g है, साथ में वन बाई फोर और आ रहा है, मतलब u square by four g साथ में वन बाई फोर। अब u square by four g one twenty metre के इक्वल है, तो ये डाटा आया वन ट्वेंटी डिवाइडेड बाई फोर। इसका मतलब सेकंड वाले केस में जो बॉल की ग्राउंड से अचीव्ड मैक्सिमम हाइट है, that maximum height is thirty metre. बोलो ठीक है क्या सर? अच्छा, तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर अपने पास होगा that is thirty. चलिए जी सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। The next one is question number twenty seven. twenty seven भी कुछ ऐसा सा ही क्वेश्चन है। क्वेश्चन कुछ ऐसा है कि एक बॉल है thrown from the ground at an angle theta with the horizontal, okay, with an initial speed u naught. For the resulting projectile motion, the magnitude of average velocity of the ball up to the point when it hits the ground for the first time is v1. Okay. After hitting the ground, the ball rebounds at some angle theta, but with a reduced speed u naught by alpha. Its motion continues for a long time as shown in the figure. If the magnitude of average velocity for the ball for entire duration is 0.8 v1, the value of alpha अपने से कैलकुलेट करवाई गई है। मतलब सिचुएशन कुछ ऐसी है, देखिए समझना जरा बात को, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। पहले इसको यहां से यहां फेंका तो horizontal distance I u square sine two theta divided by g, और टाइम ऑफ फ्लाइट आया two u sine theta divided by g. बोलो हाँ या ना। इसमें जो एवरेज स्पीड आई, horizontal total displacement upon total time, average velocity, ये एवरेज वेलोसिटी मेरे पास कैलकुलेट होकर आती है <clears throat> u cos theta. इस वाले में यहां से लेकर यहां तक में एवरेज वेलोसिटी आ गई u cos theta, और ये u cos theta जो दिया गया ना डियर, ये मेरे को v1 के इक्वल दिया गया है पहले केस में। फिर वो कह रहा है कि ये कंटिन्यूअसली बाउंस कर रहा है कुछ ऐसे, यहां पर इसकी वेलोसिटी जो है वो u note by alpha है, यहां पर इसकी वेलोसिटी जो है वो u naught by alpha square है, यहां पर इसकी वेलोसिटी जो है वो u naught by alpha cube है। तो इस टोटल जर्नी के लिए बहुत लंबे टाइम के बाद इसकी वेलोसिटी जो आ रही है average velocity that is 0.8 v1। तो मैंने कहा साहब देखो डिस्टेंस ट्रेवल्ड की बात करते हैं तो two u square sine theta cos theta divided by g plus में two u square sine theta cos theta divided by g alpha square. भाई you by alpha हो गया ना, तो you by alpha square करेंगे तो u square by alpha square. तीसरे केस में two u square sine theta cos theta divided by g alpha power four, ऐसा चलता जाएगा न्यूमरेटर में, तो total horizontal range divided by total time of flight that is two u sine theta divided by g plus में two u sine theta divided by g alpha plus में two u sine theta divided by g alpha square, क्योंकि speed u by alpha, u by alpha square ऐसे जा रही है। अब यहां से यदि इसको सोल्व करेंगे तो ऊपर वाला टर्म तो बचेगा u cos theta, साथ में मैं वन बाई अल्फा स्क्वायर जो है ना, वन बाई अल्फा को आर कह रहा हूं, तो ये डाटा, डाटा मेरे पास आया one plus r square plus r की पावर फोर प्लस आर की पावर सिक्स प्लस आर की पावर एट। थोड़ा सा आसान लगे बस इसीलिए। नीचे वन बाई अल्फा को आर कहेंगे तो ये डाटा आएगा one plus r plus r square plus r cube, कुछ इस टाइप से आगे की ओर चलेगा। अब ये वाली वैल्यू जो है ना बेटा, ये you cos theta है, ये 0.8 ऑफ you cos theta है, है ना। तो अब you cos theta से you cos theta तो गया, इधर वाला जो टर्म मेरे पास आ रहा है this is one upon one minus r square and this value is one upon one minus r, this is a GP, और ये वाली वैल्यू 0.8 के इक्वल है। यहां से सोल्व करोगे वन बाई आर स्क्वायर को लिख सकते हैं one minus r into one plus r, तो वन माइनस आर तो सही हो गया, वन प्लस आर बचा, तो one upon one plus r, this value 0.8। इसका मतलब one plus r is one by zero point eight, that is five by four. इसका मतलब आर की वैल्यू सोल्व करने पर यहां से वन बाई फोर आ रही है, और आर किसको माना था अपन ने, अल्फा को माना था, तो अल्फा की वैल्यू इस क्वेश्चन को सोल्व करने पर कितनी आएगी, that value will be four. बोलो हाँ या ना, पक्का आएगा सर? तो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर जो मेरे पास आएगा that will be four. चलिए जी सर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 28। बहुत अल्टीमेट सा क्वेश्चन आया है ना, बहुत लॉजिकल सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन कुछ ऐसा है कि let us consider a system of unit in which mass and angular momentum are dimensionless. मतलब कि भाई साहब ये मास जो है ये डायमेंशनलेस है और एंगुलर मोमेंटम जो होता है वो होता है एमवीआर। बोलो हाँ या ना? बोले हाँ। इसका मतलब एम एल टू टी की पावर माइनस वन ये भी डायमेंशनलेस है। तो सुनो देखो मास तो पहले से डायमेंशनलेस है, एल टू टी की पावर माइनस वन भी डायमेंशनलेस हुआ, इसका मतलब एल टू का डायमेंशन जो है, मतलब जहां पर अपने को टी की जगह रखना होगा, क्योंकि सारे आंसर्स एल के टर्म्स में आ रहे हैं, तो जहां पर अपने को टी का डायमेंशनल फॉर्मूला रखना होगा ना, वहां पर अपन एल टू रख देंगे उसकी जगह। बोलो ठीक है क्या, सिंपल सा ट्रिक है। अच्छा तो सबसे पहले कहा गया कि पावर का डायमेंशन एल की पावर माइनस फाइव है। देखिए जो होता है वो वैसे तो होता है एम एल टू टी की पावर माइनस थ्री। बोलो हाँ या ना, अरे सही है क्या, एम तो डायमेंशन लेस है, ये एल टू और टी माइनस थ्री, तो ये मेरे पास आया एल माइनस सिक्स, तो इसका जो डायमेंशन मेरे पास आ रहा है that is L power minus four, और हमें दिया गया एल पावर माइनस फाइव, सो पहला ऑप्शन इनकरेक्ट। दूसरा फोर्स का डायमेंशनल फॉर्मूला, फोर्स का डायमेंशनल फॉर्मूला होता है M L T minus two, M तो डायमेंशन लेस है, एल की जगह एल रखा, टी माइनस टू की जगह <clears throat> टी तो एल स्क्वायर के इक्वल है, तो ये एल की पावर फोर अपने पास आया, एल की पावर फोर वो माइनस के साथ आ रहा है तो माइनस में, तो ये डाटा मेरे पास आ गया एल की पावर माइनस थ्री। तो फोर्स का जो डायमेंशनल फॉर्मूला है that will be L power minus three. तीसरा dimensional formula of energy, energy का डायमेंशनल फॉर्मूला आता है M L two T minus two. अब आपका एम डायमेंशनलेस है, एल टू है ही, और ये हो गया L power minus four T two तो माइनस टू में, तो इसका डायमेंशनल फॉर्मूला किसके इक्विवेलेंट आ रहा है, एल माइनस टू के इक्विवेलेंट आ रहा है। So third option is also correct. Fourth one is dimensional formula of linear momentum. Linear momentum होता है M L T minus one. अब एम तो डायमेंशनलेस है, एल और टी माइनस वन बोले तो एल माइनस टू, तो इसका डायमेंशनल फॉर्मूला किसके इक्वल आ रहा है, बोले जी एल माइनस वन के इक्वल आ रहा है। So fourth option is also correct. So according to this the second, third and fourth options are the correct answers. बोलो ठीक। चलिए जी सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। Next one is question number 29। ये भी एक एरर पर बेस्ड क्वेश्चन है, बहुत सिंपल सा लॉजिकल सा क्वेश्चन है। पहले अपने को ऑप्टिकल बेंच का नॉलेज होना जरूरी है। देखिए ऑप्टिकल बेंच जो होती है ना, <clears throat> ऑप्टिकल बेंच पर एक प्लेस पर कुछ इस टाइप से यहां पर अपन लेंस या मिरर रखते हैं, एक साइड में ऑब्जेक्ट रखते हैं, एक साइड में उसकी इमेज ऑब्टेन करते हैं। तो क्वेश्चन कुछ ऐसे कहा गया है कि आपके ऑप्टिकल बेंच की जो लेंथ है वो लेंथ है 1.5 metre long scale having 4 equal divisions in centimetre. इसका मतलब इस ऑप्टिकल बेंच के 1 एमएसडी की वैल्यू जो है वो 1/4 सेंटीमीटर है। अगले ने बोला देखो कि एक सेंटीमीटर में 4 इक्वल डिवीजन है, तो इसका जो लीस्ट काउंट है ना, अल्पतमांक जो है वो 1/4 सेंटीमीटर है। अच्छा जी, फिर उसके बाद जब फोकल लेंथ मेजर करते हैं तो लेंस को रखा है 75 पर। अब देखिए यहां से शुरू करते हैं, ये वाला पॉइंट है 0 और ये वाला है 150। लेंस को मिड में रखा गया है मतलब 75 पर। This is the position of lens. Object की यदि बात करते हैं तो object is kept at 45 centimetre mark, तो ऑब्जेक्ट को आपने यहां से 45 सेंटीमीटर पर रखा है और इमेज जो फॉर्म हो रही है वो फॉर्म हो रही है 135 सेंटीमीटर पर। इमेज इस वाले लोकेशन पर फॉर्म हो रही है। तो this is U and this one is V. हमें फोकल लेंथ में परसेंटेज एरर की कैलकुलेशन करनी है, आई थिंक यही करना है। We have to calculate the percentage error in focal length. तो सबसे पहले तो lens formula 1 by V minus 1 by U is equal to 1 by F. 1 by V, देखो वी तो है 60 तो 1 बाई 60, यू है 30 तो minus 30, this is 1 by F. This value comes as 1 by 60, 2 by 60, 3 by 60, then the focal length comes as 20 centimeter. अच्छा, अब मेरे को फोकल लेंथ में एरर बतलानी है। फोकल लेंथ की वैल्यू तो 20 सेंटीमीटर आ गई। अब 1 by F is 1 by V minus 1 by U, तो डिफरेंशिएट किया तो df upon F square is equal to plus minus dv upon V square plus du upon U square. तो यहां से df upon F into 100 निकालना है अपने को, that value is plus minus F into में dv by V square plus du by U square multiplied with 100। तो वैल्यू जो मेरे पास आ रही है plus minus 20, this value is 1 by 4 centimetre में बात करें तो साथ में 60 का square plus 1 by 4 into में 30 का स्क्वायर मल्टीप्लाइड विथ 100। देखिए <clears throat> 20 by 4 that is 5, 5 into 100 that is 500। और ये वाला डाटा जो मेरे पास आया 1 by thirty six hundred, 1 by nine hundred that is 5 by thirty six hundred. तो ये डाटा मेरे पास आ रहा है that is 25 divided by 36 percentage में, प्लस माइनस में। तो ये वाली वैल्यू जो है ये सोल्व करने पर आएगी प्लस माइनस 0.69%, मतलब इसकी परसेंटेज एरर जो होगी that is 0.69%। बोलो ठीक है क्या सर? अच्छा चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर 30, यूनिट डायमेंशन पर बेस्ड बहुत नॉर्मल सा क्वेश्चन। क्वेश्चन कुछ ऐसा है कि sometimes it is convenient to construct a system of units so that all the quantities can be expressed in terms of one physical quantity in one system. Dimension of different quantities are given in terms of quantity x as follows. Okay, और हमें कुछ रिलेशंस बतलाने हैं। देखिए फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है उसमें alpha plus P is equal to 2 beta कहा गया। तो सबसे पहले अल्फा प्लस पी की सोचो। देखो अल्फा यहां है और पी जो है वो यहां है, तो x power alpha into में x power p that will be position into में एक्सीलरेशन। पोजीशन है एल और एक्सीलरेशन होता है L T minus two, so this will be L two T minus two. बोलो हाँ या ना? इधर तो आया x की पावर अल्फा प्लस बी और इधर वाली साइड में यदि अपन चेक करेंगे तो ये स्पीड का स्क्वायर आ रहा है। स्पीड क्या है? x power beta, तो स्पीड का स्क्वायर किया तो ये कितना आ गया? बोले जी x power 2 beta. तो यहां से कंपेयर करने पर अल्फा प्लस पी की जो वैल्यू मेरे पास आ रही है that is 2 beta. So first option is the correct answer. चलिए इसका एक और ऑप्शन करेक्ट है सेकंड, उसके बारे में भी डिस्कशन करते हैं कि p plus q minus r is equal to beta. So सोचो सबसे पहले p कहां है? p यहां है, तो x की पावर p plus में q लिखा गया है तो मल्टीप्लाइड विद x की पावर q, r लिखा गया माइनस में तो डिवाइडेड बाई x की पावर r। बहुत नॉर्मल से तरीके से सोचना है, पावर प्लस हो रही है तो मल्टीप्लाई करना, माइनस हो रहा तो डिवाइड करना, खत्म। अब ये मेरे पास इधर वाली साइड में देखिए x की पावर p जो था वो एक्सिलरेशन था तो L T minus two, x की पावर q जो है वो मेरे पास लीनियर मोमेंटम है that is m L T minus one divided by r जो है that is what force, it is m L T minus two. <clears throat> बोलो हाँ या ना? तो एक m गया, एक l गया, एक t minus two गया, ये एल टी माइनस वन आया तो स्पीड के इक्विवेलेंट है और स्पीड जो है वो x की पावर बीटा से लिखा गया। तो इधर तो x की पावर आया p plus q minus में r और इधर x की पावर आया क्या? बीटा। तो साहब आपके p plus q minus r की वैल्यू जो सोल्व होने पर आ रही है that value is coming as beta. तो सेकंड वाला जो ऑप्शन है that is also correct answer. चलिए ठीक आगे बढ़ाएं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 31, 2020 में आया हुआ क्वेश्चन है और इन चैप्टर्स का unit error measurement, 1D motion, Two dimensional motion, NLM और FRICTION का लास्ट क्वेश्चन है सर। चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन में कहा गया है that starting at t is equals to 0 from the origin with speed 1 metre per second. Speed 1 metre per second मतलब under root of vx square plus vy square, that value comes as 1। अच्छा जी, a particle follows two dimensional trajectory in xy plane denoted by the relation y is equals to x square by 2. The x and y components are the acceleration of denoted by ax and ay respectively. Then ax और ay पर कमेंट करवाया है। ठीक है साहब, तो पहले तो ट्रेजेक्टरी जो इक्वेशन दी गई है उससे ax और ay के बारे में कुछ बातें कर लें। तो यहां से मैं कहूंगा डिफरेंशिएट किया तो vy, this value is 2x vx divided by 2, तो vy ये आया। फिर डिफरेंशिएट किया तो ay is equals to x into में ax plus में x को डिफरेंशिएट किया तो this value is vx square. बोलो हाँ या ना? बोले जी सही है। अच्छा, <clears throat> तो सबसे पहला ऑप्शन क्या कह रहा है कि ax तो 1 है, okay, when the particle is at origin ay की वैल्यू जो होगी वो भी 1 होगी। अच्छा जी, अच्छा सुनो एक चीज कि स्टार्टिंग वाले टाइम में at t is equals to 0 x coordinate 0 है और वेलोसिटी का x coordinate का स्क्वायर प्लस y coordinate का स्क्वायर मतलब ux square plus uy square जो है 1 है। तो हमने कहा कि when x is equals to 0 vy की वैल्यू जो है मतलब वो uy के इक्वल होगा, तो इनिशियल y velocity 0 आ रही है। देखो ये relation, initial y velocity 0 आई, इसका मतलब x velocity जो है initial that is 1 metre per second. बोलो हाँ या ना? बोले हाँ। अच्छा, तो पहला ऑप्शन ये कह रहा है कि साहब ax की वैल्यू यदि 1 है तो ay भी 1 है। देखिए इसमें रखिए ओरिजिन पर ay is equals to 1 plus में vx की बात करें तो vx 1 है तो 1 का स्क्वायर, तो ay कितना आ रहा है? बोले जी 1 आ रहा है। इसका मतलब पहला ऑप्शन करेक्ट है। दूसरा ऑप्शन कहा गया है कि ax की वैल्यू 0 है तो ay 1 है सभी समय के लिए। तो यदि सुनना मेरी बात को, यदि ये 0 है तो ay जो है वो अपने पास vx square के इक्वल आया, वो अपने पास 1 आ गया, मतलब y acceleration जो है वो अपने पास कितना आ रहा है? बोले जी साहब 1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर आ रहा है। इसका मतलब इसका सेकंड वाला जो ऑप्शन है वो भी सही बात है। अच्छा, थर्ड में कहा गया कि at t is equals to 0 particles velocity points in the next direction, बिल्कुल सही बात है, पार्टिकल की वेलोसिटी हमेशा कौन सी डायरेक्शन में होगी? एक्स डायरेक्शन में होगी। अच्छा, फोर्थ वाले ऑप्शन की बात करें तो फोर्थ में कह रहा है यदि ax is equals to 0 है, यदि ax is equals to 0 है, सुनना ax 0 है तो ay कितना आ रहा है? बोले जी 1 आ रहा है, ay 1 आ गया।
वाई एक्सीलरेशन 1 आया, तो वो कह रहा है कि इसकी वेलोसिटी जो है वो एक सेकंड के बाद एक्स एक्सिस से, तो एक सेकंड के बाद वाई वेलोसिटी कितनी होगी, ए वाई इंटू में टी। तो एक सेकंड के बाद वाई वेलोसिटी आ रही है 1 मीटर पर सेकंड और एक्स वेलोसिटी, तो एक्स डायरेक्शन में एक्सेलरेशन 0 है, तो एक्स वेलोसिटी इनिशियली 1 थी तो फाइनली भी 1 होगी। एक्स वेलोसिटी 1 है, वाई वेलोसिटी 1 है, तो इसकी वेलोसिटी एक्स एक्सिस के साथ कितने डिग्री का एंगल फॉर्म कर रही होगी? Obviously this angle will be of 45 degree. बोलो यस और नो, बात सही है क्या? तो according to this correct options for this question are 1, 2, 3 and 4, all the options are correct. चलिए जी सर, तो इस सेशन में हमारी तरफ से इतना ही। टोटल हमने 10 गुरु नीतियां रखी हैं PHYSICS के रिगार्डिंग। अगली वाली का डिस्कशन इस सेशन में मिलते हैं फिर बाद में, तब तक के लिए गुड बाय।